हेलो हेलो हेलो, क्या हाल चाल रामलाल, क्या हाल चाल? ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दीजिए बेटा। ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो प्लीज एक बार थम्स अप कर दीजिए फटाफट। ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है तो प्लीज एक बार थम्स अप, थम्स अप कर दीजिए बेटा please. Hello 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 hello, क्या हाल चाल रामलाल, क्या हाल चाल? हेलो हेलो हेलो, आप सभी बच्चों को एमआर का बहुत बहुत नमस्कार। स्वागत है the NEET Selection Express for NEET 2022। कुछ तकनीकी खराबी के कारण ये गाड़ी थोड़ी देर से पहुँची है आपके पास, लेकिन पहुँची है बहुत ही जोरदार, है ना। तो चलिए सिलेक्शन एक्सप्रेस में आज हम लोग बात करेंगे current electricity के बारे में। Current electricity बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है NEET पॉइंट ऑफ व्यू से। Current electricity बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है NEET पॉइंट ऑफ व्यू से। ऐसा क्या है खास current electricity में, क्या आप मुझे बताएँगे? Current electricity को NEET पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर सेक्शन हम क्यों मानते हैं? एक आध तो रीजन बता सकते हैं क्या? ऐसा क्यों हम कहते हैं कि current electricity बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और खासकर current electricity में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दो टॉपिक के नाम बताएँ तो मैं आपको बता देता हूं। Current electricity इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें एक ऐसा टॉपिक आता है जिसका नाम है measuring instrument, galvanometer, ammeter, voltmeter, meter bridge and potentiometer wire. चाहे आप किसी भी साल का पेपर उठा के देख लें, मिनिमम एक मैक्सिमम दो सवाल आपको सिर्फ मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से देखने को मिल जाएगा। पहली बात तो ये। दूसरी बात, दूसरा सबसे ज्यादा important topic bulb and power. Sir अगर तीसरा बोले तो variation of resistance with length, area, volume. Combination of resistance नहीं है important. Series and parallel combination में finding of R equivalent important नहीं है, जितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है वेरिएशन ऑफ रेसिस्टेंस। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं सेम उसी रिदम और उसी एनर्जी के साथ और उसी पुराने तरीके के साथ। क्या तरीका है? सबसे पहले हम आपको शॉर्ट नोट्स देंगे, चार पेज में कंप्लीट current electricity का थ्योरम, कंप्लीट मतलब कंप्लीट, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम करंट के डेफिनेशन को समझते हैं बेटा। करंट का डेफिनेशन क्या, करंट किसको कहते हैं? करंट एक होता है एवरेज करंट। एवरेज करंट होता है बेटा total flow of charge, total flow of charge divided by total time taken. कितने टाइम में कितना चार्ज फ्लो किया है वो होता है आपका एवरेज करंट। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपको चार्ज देके एवरेज करंट पूछे, चार्ज गिवन हो एवरेज करंट पूछे तो आप बोलेंगे delta Q by delta T. और अगर करंट देके एवरेज करंट पूछे तो सर करंट गिवन है और एवरेज करंट पूछ रहा है, हाँ बिल्कुल इंस्टेंटेनियस करंट गिवन है, मान लो current as a function of time given है और तुमसे एवरेज करंट पूछ रहा है, तो सिर्फ एवरेज करंट का ही नहीं, average velocity, average acceleration, average electric field, average potential energy, किसी भी चीज के एवरेज का वैल्यू होता है उसी का इंटीग्रेशन कर दो। किसका? जिसका एवरेज तुम्हें निकालना है टाइम के रिस्पेक्ट में, divided by integration of time, ये बक्से का एवरेज आ जाएगा। सर बक्से का एवरेज मतलब बक्सा में अगर तुम वेलोसिटी रखोगे तो वेलोसिटी का एवरेज आएगा, बक्सा में एसिलरेशन रखोगे एसिलरेशन का एवरेज आएगा, बक्सा में करंट रखोगे करंट का एवरेज आ जाएगा। कितने लोगों को ये जोरदार तरीके से याद है? फटाफट एक बार थम्स अप करके ऊर्जा अफजाई करिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इंस्टेंटेनियस करंट होता है बेटा rate of flow of electric charge is called instantaneous current. जब भी कहीं भी डिफरेंशिएशन हो, क्या हो? डिफरेंशिएशन हो, तो डिफरेंशिएशन का ग्राफिकल मीनिंग होता है स्लोप। तो बताइए चार्ज टाइम ग्राफ का स्लोप किसको बताएगा? करंट मत बोलना, करंट मत बोलना, इंस्टेंटेनियस करंट को बताएगा। ऐसा थोड़ी नहीं कि चार्ज टाइम ग्राफ का स्लोप करंट को बता देगा। अरे करंट तो दो तरह के होते हैं, एवरेज करंट और इंस्टेंटेनियस करंट। तो कौन से करंट को बताएगा बेटा? इंस्टेंटेनियस करंट को बताएगा। और, और करंट वर्सेस टाइम ग्राफ का एरिया अंडर द किस, कर्व किसको बताएगा? चार्ज मत बोल देना, टोटल फ्लो ऑफ चार्ज को बताएगा। सर एक ही बात है, एक बात नहीं है, एक बात नहीं है। जब आप इंटीग्रेशन करते हैं तो इंटीग्रेशन एक इंस्टेंट पे नहीं होता, एक इंटरवल में होता है, और इंटरवल में हमेशा आपको किसी भी चीज का चेंज मिलेगा, इंस्टेंटेनियस वैल्यू नहीं मिलेगा। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। बच्चे यहां पे जनरली गलती करते हैं, जनरली यहां पे बच्चे गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं समझिएगा प्लीज। अगर मैं आपसे पूछता हूं, अगर मैं आपसे पूछता हूं, एक मिनट रुकना बेटा, मैं कमेंट पढ़ने के लिए खोल लेता हूं, कहीं को तुम्हें कोई डाउट आए तो। अगर कोई आपसे पूछता है कि हमने इंटीग्रेशन किया करंट का और टाइम का, या आई वर्सेस टाइम ग्राफ का हमने ग्राफ प्लॉट किया, तो उसका एरिया क्या बताएगा? एरिया कभी भी एक फिजिकल क्वांटिटी नहीं बताता है, एरिया हमेशा एक इंटरवल को बताता है, एक चेंज को बताता है। जैसे एसिलरेशन टाइम ग्राफ का एरिया बताओ तो क्या होगा? बात कर लेते बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एसिलरेशन टाइम ग्राफ का एरिया, ग्राफ का एरिया बताओ तो क्या होगा, बताओ तो क्या होगा? एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ का एरिया क्या होगा बताओ तो? सर एटी ग्राफ का एरिया वेलोसिटी नहीं, final velocity minus initial velocity, ये डेल्टा वी को बताता है। समझ में आ गया? तो गलती से 90% बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं। बच्चे कहते हैं करंट टाइम ग्राफ का एरिया चार्ज को बताएगा, नहीं, टोटल फ्लो ऑफ चार्ज को बताएगा। और चार्ज टाइम ग्राफ का स्लोप करंट को बताएगा, नहीं, करंट को नहीं बताएगा, इंस्टेंटेनियस करंट को बताएगा। एक बात ध्यान में घुसा लेना, एक बात दिमाग में घुसा लेना, डिफरेंशिएशन एक इंस्टेंट पे होता है और इंटीग्रेशन एक इंटरवल में होता है। होप सो तुम्हें याद होगा। चलो नेक्स्ट, अब हम देखते हैं <clears throat> ड्रिफ्ट वेलोसिटी। ड्रिफ्ट वेलोसिटी का बेटा दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है, आगे ही लिख लेते हैं। दो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होता है, एक होता है आई बराबर N E A V D. Current के टर्म्स में ड्रिफ्ट वेलोसिटी का एक फॉर्मूला होता है आई बराबर N E A V D. इस पर NEET में डायरेक्ट सवाल पूछा गया है, डायरेक्ट सवाल पूछा गया इस फॉर्मूले पे, आई बराबर N E A V D, जहां पे एन है number of electron per unit volume. क्या बेटा? Unit volume. ये है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ये है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। आई बराबर N E A V D, I बराबर N E A V D. E है आपका चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, ए है क्रॉस सेक्शन एरिया और वी डी है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। और एक ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है वेलोसिटी बराबर एक्सेलरेशन इनटू टाइम, और एक्सेलरेशन होता है फोर्स बटा mass. Small E capital E force, small E capital E force ही तो हुआ, एफ बराबर क्यू ई। ई इलेक्ट्रिक फील्ड है, ई क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड है। तो small E capital E tau by M, क्या लिखेंगे? Small E capital E tau by M, ये एक ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला है। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी के कितने फॉर्मूले मिलते हैं बेटा आपको? ड्रिफ्ट वेलोसिटी के दो फॉर्मूले मिलते हैं, आई बराबर एन ए वीडी, इसको लिख सकते हो ना, वीडी बराबर आई बटा एन ई ए, वीडी बराबर आई बटा एन ई ए। और एक होता है small E capital E tau by M, tau है रिलैक्सेशन टाइम और ई है आपका इलेक्ट्रिक फील्ड। एम क्या जरा बताना, एम क्या जरा बताना, एम, एम क्या है? मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, क्रिस्टल का मास नहीं है ये, किसका मास है? Mass of electron. उसके बाद हम आपको डायरेक्ट एमआर स्टार सीरीज पे ले चलते हैं। एमआर स्टार सीरीज किसको कहते हैं? current electricity में ये फॉर्मूला है, फिर ये फॉर्मूला है, फिर ये फॉर्मूला है। उसके बाद microscopic form of Ohm's law भी है, देखो microscopic form of Ohm's law भी है, ये भी फॉर्मूला आता है। अब इतना ज्यादा फॉर्मूला आप कैसे याद रखेंगे? तो इसका एक सीक्वेंस है, इसका एक सीक्वेंस है, समझना मैं तुम्हें बताता हूं। सबसे पहले कंडक्टिविटी का फॉर्मूला रटो। किसका बेटा? कंडक्टिविटी का। किसका रटोगे? कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी होता है N E square tau by M. Conductivity क्या होता है? N E square tau by M. Tau, tau, इसको ताऊ मत बोलना, ताऊ जी नहीं, टाउ मतलब रिलैक्सेशन टाइम, टाउ, टाउ।
सिग्मा बराबर होता है बेटा N E square tau by M. Sigma बराबर क्या होता है? Conductivity, N E square tau by M. और resistivity, resistivity is a inverse of conductivity. तो रेसिस्टिविटी वन अपॉन कंडक्टिविटी है, कंडक्टिविटी हमें याद है तो यहां वैल्यू पुट करो तो इसका उल्टा हो जाएगा, एम बटा एन ई स्क्वायर टाउ। ये हो गया तुम्हारा रेसिस्टिविटी। हम जानते हैं रेसिस्टेंस बराबर होता है रो एल बाई ए। क्या होता है बेटा? Rho L by A. Rho की वैल्यू यहां पुट कर दो तो आर बराबर हो जाएगा M L N E square tau A. क्या हो जाएगा? M L N E square tau A. यहां पे लिख दिया इन्होंने M L N E square, ये टाउ है, एम एल स्क्वायर। यार एक तो इन्होंने टाइपिंग करने के लिए दे दो ना, बेवकूफ लोग कैसे अजीब से टाइप कर देते हैं। मैं तुम्हें खुद से बताता हूं। सिग्मा बराबर होता है N E square tau by M, ये तेरा कंडक्टिविटी है, मानता है? हाँ सर ये कंडक्टिविटी है। इसका उल्टा करूंगा तो रेसिस्टिविटी होगा का? हाँ इसका उल्टा कर दूंगा तो रेसिस्टिविटी हो जाएगा, तो रेसिस्टिविटी हो जाएगा इसका उल्टा एम बटा एन ई स्क्वायर टाउ। हम जानते हैं आर बराबर होता है रो एल बाई ए, जानता है? हाँ सर। तो रेसिस्टेंस बराबर होगा, <clears throat> रो की वैल्यू ये रही, एम एल बटा N E square tau into A, ये आ गया रेसिस्टेंस, ये आ गया तेरा रेसिस्टिविटी। अब सुन, अगर रेसिस्टेंस में ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग आई से मल्टीप्लाई कर दे तो वोल्टेज मिल जाएगा, तो वी बराबर आएगा तुम्हारा एम एल आई बटा N E square tau A. ये तुम्हारा microscopic form of Ohm's law है। क्या है ये? Microscopic form of, form of Ohm's law. अब आगे सुनना, क्या ये बात याद आया? क्या ये बात याद आया? उसके बाद समझो, उसके बाद समझो बेटा, उसके बाद समझो। ड्रिफ्ट वेलोसिटी आई बराबर N E A V D, V D बराबर एक और आपने पढ़ा था small E capital E tau by M. क्या ये फॉर्मूला सीक्वेंस में आपको याद हुआ? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, नौ फॉर्मूला है। इसमें हमेशा बच्चे को कंफ्यूजन होता है, लेकिन अगर तुम सिग्मा से याद करके चलोगे ना तो धराधर धराधर ये सारा फॉर्मूला आप लिख पाओगे। क्या आपको बहुत अच्छे तरीके से ये समझ आ रहा? सुन, ये इस तरीके से सीक्वेंस में लिखा हुआ है ना कि आंख बंद करके इसको तुम लिख सकते हो, अगर तुम्हें कहानी समझ में आ गई तो। देख इधर, देख इधर, मैं बताता हूं। Sigma, sigma is equal to, याद रख ले, N E square tau by M, ये सिग्मा है। रो बराबर होता है वन अपॉन सिग्मा, तो सिंपल बात है, N E square tau by M का उल्टा, तो एम बटा एन ई स्क्वायर टाउ, ये आ गया तेरा रो। आर बराबर होता है रो एल बाई ए, तो आर बराबर क्या होगा, रो की वैल्यू रखो, तो एम एल बटा N E square tau into A. कई बार डायरेक्टली रेसिस्टेंस का कंप्लीट फॉर्मूला पूछ लेते हैं। यह है रेसिस्टेंस का कंप्लीट फॉर्मूला, यह है रेसिस्टेंस का कंप्लीट फॉर्मूला, एम एल बटा N E square tau A. जहां पे ये है तो होता है तेरा रेसिस्टिविटी, तभी तू कहता है रेसिस्टिविटी मटेरियल पे डिपेंड करता है, आर बराबर रो एल बाई ए, यही तो फॉर्मूला है। अभी और सुन, वी बराबर I into R, R का फॉर्मूला ये रहा, देख एम एल आई बटा N E square tau into O A. बोल, बोर्ड पे देखने की जरूरत नहीं है, यहां सेट है यहां। सर कैसे सेट कर लिया? अरे ऐसे सेट किया, सिग्मा को रटा, सिग्मा का उल्टा किया, सिग्मा का उल्टा किया, रो रो आ गया, रो एल बाई ए आर होता है तो आर आ गया, आर को आई से मल्टीप्लाई कर दिया तो microscopic form of Ohm's law आ गया। अब होता है ड्रिफ्ट वेलोसिटी। ड्रिफ्ट वेलोसिटी साहब क्या है? ड्रिफ्ट वेलोसिटी होता है, sorry mobility, not drift velocity, mobility. Drift velocity तो बता दिया, मोबिलिटी, मोबिलिटी होगा तुम्हारा drift velocity per unit applied electric field. Mobility होता है drift velocity per unit electric field, but mobility does not depends on, depends on VD and E, ये याद रखना है आपको। भले ही मोबिलिटी के फॉर्मूले में आपको वीडी और ई दिख रहा, लेकिन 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 मोबिलिटी ड्रिफ्ट वेलोसिटी और इलेक्ट्रिक फील्ड पे डिपेंड नहीं करती है। रीजन क्या है? क्योंकि ड्रिफ्ट वेलोसिटी का एक फॉर्मूला हमने पढ़ा है, small E capital E tau by M, और नीचे ये कैपिटल ई पुट करेंगे, ये इससे कट जाएगा। तो ओरिजिनल फॉर्मूला ड्रिफ्ट वेलोसिटी का आता है small E tau by M. बोल मानता है? ये ओरिजिनल फॉर्मूला है और NEET में डायरेक्ट इससे सवाल पूछा है, डायरेक्ट इससे नहीं, इससे। सिग्मा बराबर होता है N E square tau by M, clear है? सिग्मा बराबर एन ई म्यू लिख सकता हूं क्या मैं? सिग्मा बराबर एन ई म्यू, सेमीकंडक्टर से डायरेक्ट ये सवाल NEET में पूछा है, डायरेक्ट। सर हमको नहीं आया, बेटा देख बताता हूं, सुन। सिग्मा बराबर N E square tau by M तूने पढ़ा? हाँ पढ़ा सर। इसमें एन ई स्क्वायर को लिख E into E, E square tau by tau by M. अब मुझे बता, अब मुझे बता ई टाउ बाई एम को क्या लिख सकता है? अरे सर म्यू, तो पुट कर दे और बोल सिग्मा बराबर एन ई म्यू आया कि नहीं आया, सिग्मा बराबर एन ई म्यू आया कि नहीं आया। बच्चे साहब संघर्ष करते हैं इसको याद रखने के लिए, संघर्ष करते हैं जीवन भर इसको याद रखने के लिए। बताओ ये तुम्हें चमका कि नहीं चमका? एन ई म्यू, सिग्मा बराबर एन ई म्यू, बोल सिग्मा बराबर एन ई म्यू, एकदम सीक्वेंस में चल रहा नहीं चल रहा। करंट डेंसिटी, करंट डेंसिटी होता है बेटा करंट अपॉन एरिया, लेकिन ये काम चलाओ फॉर्मूला, ओरिजिनल फॉर्मूला होता है डॉट प्रोडक्ट टर्म्स में, आई बराबर J vector dot A vector, dot product खोलेगा ये आएगा जे ए कॉस थीटा, क्या आएगा current density, current J A cos theta. लेकिन जनरली हम कहते हैं कि इन दोनों के बीच में करंट डेंसिटी और एरिया जो वेक्टर इन दोनों के बीच में जीरो डिग्री का एंगल होता है नॉर्मल कंडीशन में, तो हम यहां से लिख सकते हैं जे बराबर आई बाई ए। अच्छा, करंट डेंसिटी के ड्रिफ्ट वेलोसिटी के टर्म्स में लिख सकते हैं जे बराबर आई को लिखेंगे N E A V D बटा ए, ए से ए कटेगा, जे बराबर आएगा एन ई वी डी। बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है साहब, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ये दोनों तो कंडक्टर की प्रॉपर्टी हो गई। किसकी प्रॉपर्टी हो गई? कंडक्टर की प्रॉपर्टी हो गई। ये जनरली कांस्टेंट होता है। तो हम कहते हैं current density is directly proportional to drift velocity. मेरी बात सुनिएगा, करंट डेंसिटी और ड्रिफ्ट वेलोसिटी की डायरेक्शन पैरेलल होती है। Direction, direction parallel to each other, parallel to each other. कई बार पूछे साहब, कई बार पूछे। Direction parallel to each other, direction parallel to each other, direction parallel to each other. इतना ही नहीं, अभी और सुनिए, यहीं से देखिए, J बराबर N E V D, V D की वैल्यू पुट करते हैं, N E, N E V D की वैल्यू पुट करते हैं। सर V D होगा small E tau by M, हाँ यही तो होता है drift velocity, sorry sorry V D होता है small E capital E tau by M, ये V D, V D mu रख दिया था मैंने, हाँ सर ठीक है। अब यहां से देखो N E into E, E square, तो N E square tau by M, तो सिग्मा होगा, हाँ तो जे बराबर N E square tau by M को कह सकते हैं सिग्मा इनटू इलेक्ट्रिक फील्ड। ये है तेरा microscopic form of Ohm law, microscopic forms of Ohm's, sorry vector form of Ohm's law, vector forms of Ohm's law. ये ओम्स लॉ का बेटा वेक्टर फॉर्म है। जे वेक्टर बराबर सिग्मा ई। बताइए समझ आया कि नहीं है? बताइए समझ आया कि नहीं आया? बताइए मजे आ रहे कि नहीं आ रहे? बताओ मजे आए कि नहीं आए? भाई साहब जे बराबर सिग्मा इंटू ई। अच्छा सर सिग्मा बराबर तो वन अपॉन रो होता है, होता है, तो हम ये भी लिख सकते हैं क्या, electric field is equal to rho into J vector. अरे खुशी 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 खुशी, सर खुशी कौन है? तुम्हारी चेहरे की मुस्कान। बताओ समझ आया? और कोई फॉर्मूला? उससे पहले ये सारा कुछ जो सिमेट्रिक फॉर्म में यहां लिखा है मैं एक बार और बता देता हूं। देखो आई बराबर, सॉरी ये जे है, जे बराबर आई बाई ए, जे बराबर एन ई वी डी आ जाएगा, जे बराबर सिग्मा ई आ जाएगा। ई को हम रो जे भी लिख सकते हैं क्योंकि sigma upon one upon rho होगा, रो उधर चला जाएगा। म्यू होता है बेटा वी डी बाई ई, लेकिन वी डी की वैल्यू पुट करेंगे तो म्यू ई आ जाएगा। क्लियर है क्या? आई बराबर जे डॉट ए, समझ आ रहा। पावर का फॉर्मूला देखेंगे, अगर हम पावर का फॉर्मूला देखते हैं तो पावर होता है आई स्क्वायर आर या वी स्क्वायर बटा आर। ये हम फॉर्मूला तब लगाते हैं जब करंट हमें पता हो, ये फॉर्मूला तब लगाते हैं जब हम वोल्टेज से पता हो। ये आपका Joule's law of heating effect, क्या बेटा? Joule's law of heating effect, Joule's law of heating effect, H बराबर I square R into T, ये इंटू है, इंटू टी। बल्ब अगर सीरीज में हो, बल्ब अगर सीरीज में हो तो उसमें जो नेट पावर कंज्यूम होता है, नेट पावर कंज्यूम्ड होता है वो वन अपॉन रेट, पहले का रेटेड पावर वन अपॉन दूसरे का रेटेड पावर। ये सीरीज में पैरेलल तरीके से पावर ऐड करते हैं, सीरीज में हम पैरेलल तरीके से पावर ऐड करते हैं, ठीक है।
ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट कंडक्टेंस, एक और फिजिकल क्वांटिटी आता है कंडक्टेंस। कंडक्टेंस होता है बेटा one upon resistance, one upon resistance. Resistance की वैल्यू लिखते हैं रो एल बटा ए, तो ये ऐसा आ जाएगा। उसके बाद जो रेसिस्टेंस होता है वो टेम्परेचर के साथ वेरी करता है क्योंकि रेसिस्टिविटी वेरी करता है। तो हम एक रिलेशन लिखते हैं आर टी बराबर R naught one plus alpha delta T, जहां पे जो अल्फा है उसको कहते हैं alpha R, temperature coefficient of resistance. ये टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेसिस्टेंस, किसी भी टी टाइम पे जो रेसिस्टेंस होता है, सॉरी टी टेम्परेचर पे जो रेसिस्टेंस होगा is equal to initial resistance one plus alpha delta T. अगर इस रिलेशन को मैं ऐसे लिखूं, alpha R is equal to delta R बटा डेल्टा टी, डेल्टा आर बटा delta T divided by R naught, तो क्या ये दोनों फॉर्मूला एग्जैक्टली सेम है? आराम से देख के बताइए, क्या ये दोनों फॉर्मूला एग्जैक्टली सेम है? दिमाग में कैलकुलेशन करिए बेटा, आप neet के फाइनल पड़ाव पे पहुंच गए हैं, आप neet के फाइनल पड़ाव पे पहुंच गए, आप इसको देख के दिमाग में कैलकुलेशन करिए और बोलिए क्या एग्जैक्टली सेम है क्या। देखते हैं, कोई नहीं बोल पा रहा। हम्म, अठारह सौ बच्चे लाइव है लेकिन बोल कोई नहीं पा रहा। नहीं कह रहे हैं yes sir, yes sir, yes sir, बिल्कुल सेम है बेटा, बिल्कुल सेम है। कैसे बताऊं? Are not को अंदर ले जाओ, ब्रैकेट है तो are not को अंदर ले जाओ, तो ये होगा आर टी बराबर R naught plus R naught alpha delta T. फिर इस are not को इधर लाओ तो ये हो जाएगा तुम्हारा R T minus R naught is equal to R naught alpha R delta T. अब are not और डेल्टा टी को नीचे ले जाओ तो ये हो जाएगा delta R divided by R naught delta T is equal to alpha R. ये आ गया तुम्हारा, ये आ गया तुम्हारा, क्लियर है? अब सुनना ध्यान से, अब सुनना ध्यान से। पावर का सीरीज कॉम्बिनेशन तो हम कुछ इस तरीके से करते हैं। पावर का पैरेलल कॉम्बिनेशन सिंपल एडिशन होता है। बल्ब अगर पैरेलल में कनेक्टेड हो तो नेट कंज्यूम्ड पावर याद रखना वो होता है P one plus P two. P one plus P two is the net power consumed in a parallel combination. Heater coil, heaters coil, भाई साहब अंग्रेजी का डैश कर दिया इसने। हीटर कॉइल, अगर हीटर कॉइल को सीरीज में कनेक्ट करके आपसे पूछता है कि पहला हीटर कॉइल टी वन टाइम में पानी गर्म कर रहा, दूसरा हीटर कॉइल टी टू टाइम में पानी गर्म कर रहा, तो दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन कितनी देर में पानी गर्म करेगा? तो सिंपल याद रखिएगा T is equal to T one plus T two. और अगर हीटर को पैरेलल में जोड़ा है, कैसे में जोड़ा है? Parallel combination of, combination of heater coil, parallel combination of, नहीं हीटर ही तो लिखा है, यहाँ टी नहीं होगा। पैरेलल कॉम्बिनेशन अगर हीटर, हीटर कॉइल का हो पैरेलल कॉम्बिनेशन, तो टी इज इक्वल टू होगा T one T two divided by T one plus T two. क्या होगा? T one T two divided by T one plus T two. ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, फॉर्मूला याद रखिएगा। नेक्स्ट, ये मैंने बहुत सीक्वेंस में कितना सही तरीके से पूरा लिख दिया है। ये मैंने तुम्हें <clears throat> मोबिलिटी बता दिया, यहां vector form of current density J बराबर सिग्मा ई बता दिया। रेसिस्टेंस का, रेसिस्टेंस का एक बहुत तगड़ा फॉर्मूला लिख रहा हूं मैं। आर बराबर तुम जानते हो रो एल बाई ए। हाँ सर हम जानते हैं। मान लो ऊपर मैं एरिया से मल्टीप्लाई और नीचे मैं एरिया से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या हो जाएगा? ऊपर अगर एरिया से मल्टीप्लाई करूं, नीचे एरिया से मल्टीप्लाई करूं तो क्या हो जाएगा? सर हो जाएगा रो एरिया इंटू लेंथ हो जाएगा वॉल्यूम बटा एरिया स्क्वायर। देखते चलना मैं क्या कह रहा हूं। अगर मैं इसमें ऊपर लेंथ से मल्टीप्लाई करूं और नीचे लेंथ से मल्टीप्लाई करूं तो क्या हो जाएगा? नीचे एरिया इंटू लेंथ, नीचे हो जाएगा वॉल्यूम और ऊपर हो जाएगा रो एल स्क्वायर। अगर मैं, अगर मैं, अगर मैं इस वॉल्यूम को लिख दूं मास बटा डेंसिटी, तो हो जाएगा मास और डेंसिटी चला जाएगा ऊपर, सिग्मा रो पहले से था इंटू एल स्क्वायर। अब मैं जो तुम्हें समझाना चाह रहा हूं वो देख के तुम्हें एकदम ही एक्सट्रीम हैप्पीनेस होगा। जो तुम एनसीईआरटी में और क्लासों में मैंने खुद तीन तीन पेज में कराया उसको मैं एक लाइन में कैसे कराता हूं देख, सुनना ध्यान से। अगर मैं कहूं, अगर मैं कहूं कि एरिया कांस्टेंट है, देखो किसी एक मटेरियल के लिए रो तो कांस्टेंट ही रहता है, रो को छोड़ो, गोली मारो। अगर एरिया कांस्टेंट है तो साफ साफ तुमको दिख रहा है resistance is directly proportional to L. देखो ना, resistance is directly proportional to L जब आप एरिया को क्या लेंगे, कांस्टेंट लेंगे। अगर मैं बोलूं कि वॉल्यूम कांस्टेंट है, क्या है, वॉल्यूम कांस्टेंट है, रो तो कांस्टेंट ही होता है। अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो radius, sorry sorry resistance is inversely proportional to A square R. Volume constant कैसे रख सकते हैं? स्ट्रेच करने के केस में, कंप्रेस करने के केस में, मेल्ट करके नया जब बनाते हैं, इन सब केस में वॉल्यूम क्या रहता है, कांस्टेंट। यहां देखो, अगर मैं कहूं कि ये वॉल्यूम कांस्टेंट है, अगर ये वॉल्यूम कांस्टेंट है तो resistance is directly proportional to L square. Sir सही है। अगर मैं बोलूं, अगर मैं बोलूं कि मैंने सेम मटेरियल का मतलब रेसिस्टिविटी और ये डेंसिटी लिखा, ये सिग्मा क्या है, डेंसिटी, यहां पे सिग्मा डेंसिटी को बता रहा है, वॉल्यूम बराबर लिखा है मास अपॉन डेंसिटी, तो resistance is directly proportional to L square बटा मास आ रहा, खत्म।
अगर, अगर लेंथ में 5% से छोटा चेंज हो तो डेल्टा आर बटा आर हो जाएगा तुम्हारा डेल्टा एल बाई एल। अगर लेंथ में 5% से छोटा चेंज हो तो डेल्टा आर बटा आर हो जाएगा 2 डेल्टा एल बाई एल। बच्चे आज भी कंफ्यूज होके सवाल पूछते हैं कि सर यहां पे resistance directly proportional to L square कैसे हो गया? रेसिस्टेंस तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल होता है, एल होता है बेटा जब एरिया कांस्टेंट हो। जब वॉल्यूम कांस्टेंट हो तो रेसिस्टेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या हो जाएगा? L square. अब NEET में, NEET में इस पर पिछले 20 साल में 6-7 सवाल पूछे, 6-7 सवाल पूछे। क्या सवाल पूछे कि एक वायर को खींच के उसका लेंथ डबल कर दिया तो रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा बताओ। NEET 2016 का सवाल है ये, 16-17 का सवाल है ये। एक वायर को खींच के उसकी लेंथ को डबल कर दिया तो रेसिस्टेंस बताओ कितना हो जाएगा। एक वायर को खींच के उसकी लेंथ को डबल कर दिया तो रेसिस्टेंस बताओ कितना हो जाएगा। चलो बताओ, चलो बताओ, चलो बताओ। 4 गुना, खत्म, खत्म, टाटा बाय बाय, खत्म। कई बार रेडियस को भी चेंज करते हैं, रेडियस को तो देखना, देखना। अच्छा एक चीज इसमें और रह गया, एक चीज और रह गया। अगर बेटा लेंथ को कांस्टेंट मान लूं, लेंथ को, लेंथ को पूरा लिख देता हूं, लेंथ, लेंथ को अगर कांस्टेंट मानूं तो रेसिस्टेंस एरिया पे कैसे डिपेंड करेगा? तो resistance inversely proportional to area होगा। कब? जब लेंथ को कांस्टेंट मानूंगा। और जब वॉल्यूम को कांस्टेंट मानूंगा तो resistance inversely proportional to area का होल स्क्वायर होगा। क्लियर है बेटा? चलो हो गया खत्म। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है चार्जिंग का, चार्जिंग ऑफ सेल। जब सेल को चार्ज करते हैं ना तो उसका जो टर्मिनल पोटेंशियल होता है, क्या बेटा? टर्मिनल पोटेंशियल, वो टर्मिनल पोटेंशियल होता है E प्लस I R. लेकिन अगर सेल को डिस्चार्ज करते हैं, क्या करते हैं? डिस्चार्ज करते हैं, उस केस में जो टर्मिनल पोटेंशियल होता है, क्या होता है बेटा? टर्मिनल पोटेंशियल, वो होता है E माइनस I R. जब डिस्चार्ज करते हैं ना तो टर्मिनल पोटेंशियल होता है E माइनस I R, जहां पे ई है आपका ईएमएफ, आई है फ्लोइंग करंट और स्मॉल आर है रेसिस्टेंस, स्मॉल आर है resistance. Maximum power theorem, maximum power external load में कब जाता है? तो पी मैक्सिमम तभी होता है जब इंटरनल रेसिस्टेंस एक्सटर्नल रेसिस्टेंस के बराबर हो। बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है साहब, बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरम है, मैक्सिमम पावर थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है। जब इंटरनल रेसिस्टेंस, कौन सा बेटा? इंटरनल, इंटरनल रेसिस्टेंस लोड के रेसिस्टेंस के बराबर हो जाए तभी पावर मैक्सिमम जाता है, तभी पावर मैक्सिमम जाता है। क्या ये तीनों चीजें अच्छे से याद हो गई? NEET में current electricity चैप्टर से इस पे 10 साल में 3 सवाल पूछे, 10 साल में 3 सवाल पूछे। कलर कोड ऑफ रेसिस्टेंस 2018-2020 में 2 सवाल पूछा है, इससे पहले सवाल नहीं आया था। हम देख लेते हैं, कलर कोड ऑफ रेसिस्टेंस को छोड़ के नहीं जाएंगे। देखो जब भी मान लो कि एक कार्बन रेसिस्टर है, उस पे चार कलर बैंड बनाते हैं। कितने कलर बैंड बनाते हैं? चार। फोर कलर बैंड होता है, four colour band, colour band होता है, जिसमें पहला दो कलर फर्स्ट दो डिजिट को बताता है, फर्स्ट टू डिजिट को बताता है। रेसिस्टेंस की वैल्यू के पहले दो digit, first and second colour represent two digit of resistance. पहला दो कलर पहले दो डिजिट को बताता है। Third colour represent power of ten. जो थर्ड कलर है ना, थर्ड कलर, थर्ड कलर वो दस के पावर को बताता है। एंड फोर्थ कलर आपको एरर को बताता है। फोर्थ कलर किसको बताता है? एरर को बताता है। फोर्थ कलर किसको बताता है? एरर को बताता है। अब सारे कलर के करस्पॉन्डिंग एक से नाइन तक हम नंबर डिफाइन कर देते हैं और उसको कैसे याद रखते हैं? उसको याद रखते हैं B B, B B Roy, B B Roy, good boy, very good wife with gold silver. Great Britain जाने की कहां जरूरत है भाई, इंडिया में हो, गुड बनो। देखो इधर, B B Roy, good boy having very good wife with gold silver. और अगर तीन कलर के बाद कोई कलर ही नहीं है, नो कलर, तीन ही कलर है, चौथा कलर नहीं है, तो लास्ट में नो कलर का हम डिजिट लिखते हैं। अब सुनना ध्यान से, B for black, B for brown, इसका डिजिट होता है जीरो, इसका होता है वन, रेड दो, ऑरेंज तीन, येलो चार, ग्रीन पांच और ब्लू छह, वॉयलेट सात, ग्रे आठ, व्हाइट नाइन। और ये ग-, आ, गोल्ड का मतलब पांच परसेंट, सिल्वर का मतलब दस परसेंट, नो कलर का मतलब बीस परसेंट एरर। क्या आपको चमका ये बात? देखो ब्लैक ब्राउन रेड, देखो black brown red orange yellow, green green blue violet grey white gold silver no colour. Clear है क्या बेटा? ये सारी चीजें याद है क्या आपको? याद है ये? चलिए चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। सीरीज कॉम्बिनेशन के कुछ थ्योरेटिकल इंपॉर्टेंट बातें जो सब कुछ आपको पता है, रीड कर लो एक बार। Current flowing through each resistance is same. हाँ, जब करंट सेम फ्लो करता है ना, तभी हम उसको कहते हैं कि ये सीरीज कॉम्बिनेशन में। सीरीज कॉम्बिनेशन का मतलब होता है एंड टू एंड कनेक्शन। एक खत्म होगा तो फिर एक दूसरा होगा, फिर एंड के बाद फिर एक तीसरा होगा, इसको कहते हैं end to end, end to end connection. Sum of potential drop across each resistance is equal to the potential of battery. हाँ, सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट सेम होता है लेकिन पोटेंशियल ड्रॉप ऐड होता है। इसमें करंट सेम होता है इसलिए potential drop directly proportional to resistance आएगा ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग, क्योंकि V बराबर I R, तो करंट कांस्टेंट है तो पोटेंशियल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा? रेसिस्टेंस। आर इक्विवेलेंट बेटा simple R one plus R two plus R three होता है। अगर एन सेम रेसिस्टर हो तो उसकी आर इक्विवेलेंट क्या हो जाती है? N R. क्या सारी बात एकदम दिमाग में सेट है बेटा?
क्या दास सारी बातें दिमाग में एकदम सेट है बेटा? चलिए पैरेलल कॉम्बिनेशन की बातें समझ लेते हैं। Potential drop across each resistance is same. Parallel combination में हर रेसिस्टेंस का पोटेंशियल ड्रॉप सेम आएगा। अगर मान लो इसमें V1 होता है, इसमें V2 आता है, तो नेट पोटेंशियल कितना होगा सर? नेट पोटेंशियल V1 बराबर V2 बराबर VE आएगा। क्या इसमें V1 प्लस V2 को ऐड करेंगे? नहीं। पैरेलल कॉम्बिनेशन किसी दो रेसिस्टेंस को तभी कह सकते हैं जब दोनों के क्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप की वैल्यू सेम है। ध्यान सुनिएगा, किसी भी दो रेसिस्टेंस को हम पैरेलल कॉम्बिनेशन में तभी कहते हैं जब दोनों के क्रॉस पोटेंशियल ड्रॉप की वैल्यू सेम आएगी। Next, sum of current across each resistance is total current. Sum of current across each resistance is total current. Current is inversely proportional to the resistance, क्योंकि हम जानते हैं V बराबर IR के अकॉर्डिंग सब में पोटेंशियल सेम है, नॉट कांस्टेंट, सेम है। अगर पोटेंशियल सेम है तो करंट इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा? रेसिस्टेंस। NEET में डायरेक्ट सवाल पूछा है, ये थ्योरम लगाएंगे तो हो जाएगा। आर इक्विवेलेंट क्या होगा sir? One upon R equivalent one upon R one plus R two होता है। डायरेक्ट देखेंगे तो आएगा R one R two divided by R one plus R two. अगर एन इक्वल रेसिस्टेंस जोड़ा जाए तो आर इक्विवेलेंट होता है R by N. N equal resistor जोड़ा जाए तो आर इक्विवेलेंट क्या होता है? R by N. Equivalent resistance के बारे में एक खास बात, इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस के बारे में एक खास बात, यहां पे parallel combination equivalent resistance less than the smallest resistance. जो पैरेलल कॉम्बिनेशन में रेसिस्टेंस हम ऐड कर रहे हैं तो उसका आर इक्विवेलेंट पैरेलल कॉम्बिनेशन के जो सबसे छोटा रेसिस्टेंस होगा उससे भी छोटा आएगा, उससे भी छोटा आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखो यह है कॉमन पोटेंशियल। कॉमन पोटेंशियल किस केस का सर? मान लो कि एक रेसिस्टर है R1 जिसको सीरीज में जोड़ दिया मैंने R2 के साथ, R1 R2, यहां का पोटेंशियल V1 है, यहां का पोटेंशियल V2 है, तो इस पॉइंट का पोटेंशियल क्या होगा? जैसे कैपेसिटर में निकालते थे सर, कैपेसिटर में तो तीन भी लिखते थे, यहां एक कैपेसिटर लगा दे, एक रेसिस्टर यहां लगा देते हैं R1, ये हो गया V1, ये रेसिस्टेंस हो गया R2 और ये हो गया V2, ये रेसिस्टेंस हो गया आपका R3 और यहां पे पोटेंशियल हो गया V3। तो इस पॉइंट का कॉमन पोटेंशियल कितना होगा? इस पॉइंट का कॉमन पोटेंशियल निकालने का बेटा फॉर्मूला है, कैपेसिटर से थोड़ा अलग है। वहां पे तो होता है C1 V1, यहां पे होता है V1 by R1, V2 by R2, V3 by R3, divided by one upon R1, one upon R2, one upon R3। Sir दो ही होता तो, तो तीसरा मत लिख, दो आ जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है बेटा। Next one is series combination of cell. Battery का सीरीज कॉम्बिनेशन। बैटरी अगर सीरीज में लगा हो तो उसका नेट ईएमएफ होता है बेटा E1 plus E2 plus E3। सारे बैटरी के ईएमएफ को जोड़ दो अगर सेम मैनर में कनेक्टेड है तो। अपोजिट मैनर में कनेक्टेड होंगे तो माइनस कर दोगे। इंटरनल रेसिस्टेंस सिंपल तरीके से ऐड होता है R1 plus R2 plus R3। Parallel combination of cell, अगर सेल पैरेलल में लगा, ऐसे सेल लगा है, एक लगा सेल इधर E1, इसका इंटरनल रेसिस्टेंस है R1, एक सेल ऐसे लगा पैरेलल में, इसका इंटरनल रेसिस्टेंस है R2 और ये E2।
तो इस पॉइंट और इस पॉइंट के बीच में दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन में ऐड करके इक्विवेलेंट ईएमएफ क्या आएगा, ये आता है E1 by R1 E2 by R2। Sir EMF को रेजिस्टेंस से डिवाइड करेंगे तो डायमेंशन ईएमएफ के कहां बचेगा, इसीलिए one upon R one plus one upon R two, ये पूरा फॉर्मूला था। सर हाई वाला फॉर्मूला तो हाई वाला जैसा आ रहा है, हाँ आ रहा है, अब क्या कर सकते हैं, आ रहा है तो अच्छी बात है। अलग अलग केसेस, अलग अलग फिजिकल सिचुएशन और फॉर्मूला सेम आ रहा है तो याद रखिए काम आएगा बेटा, याद रखिए काम आएगा ये दोनों चीजें। समझ में आए दोनों चीजें सेम आ रहा, सेम आ रहा। अच्छा सर ये तो ईएमएफ है, रेसिस्टेंस क्या होगा, तो one upon R equivalent is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. यहां पे खास बात और है, जहां पे बच्चे इमोशनल होकर गलती कर जाते हैं, यहाँ पे खास बात यह है कि ये पोलरिटी इधर ए मान रहे हो इधर बी मान रहे हो, तो अगर ये पोलरिटी हाई एक ही तरफ है दोनों का तो प्लस प्लस लोगे, अगर इसका पोलरिटी उल्टा कर दूं तो यहां पे माइनस आ जाएगा, बस ये याद रखना। अच्छा एक बात बताओ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, out of, out of N cell if M cell connected in, connected in reverse polarity in series combination, combination then E net is equal to क्या होगा बताओ, then E net is equal to क्या होगा, तो E net is equal to होगा N minus two M into E. एक बैटरी को उल्टा करते हो तो दुगना बैटरी खराब कर देता है, तो एन सेल में से एम उल्टा है तो N minus two M into E होगा, और आर इक्विवेलेंट हो जाएगा तुम्हारा सिंपल एन आर। रेसिस्टेंस को उल्टा सीधा जोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, रेसिस्टेंस को उल्टा सीधा जोड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्लियर है बात ये? नेक्स्ट गैल्वेनोमीटर, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट पे आते हैं। गैल्वेनोमीटर की सबसे खास और इंपॉर्टेंट बात यह है कि use to detect current, it can not use to measure current. हाँ, स्मॉल करंट को मेजर कर सकता है, can measure very small current, can measure small current. इसकी रेंज बहुत छोटी होती है, इसकी रेंज बहुत छोटी होती है, ये बहुत सेंसिटिव होता है, इसमें ज्यादा करंट जाता है तो ये जल जाता है। IG is the maximum current can flow. Sir आपने कहा तो बहुत कम होगा तो मैक्सिमम करंट, अरे आईजी खुद ये मिली एम्पियर में होता है, मैक्सिमम करंट जो इससे बह सकता है वो आईजी, आईजी की वैल्यू खुद कम होती है, इसका रेंज बहुत छोटा होता है, स्मॉल रेंज, मतलब करंट मेजर करने की कैपेसिटी इसकी ज्यादा हाई नहीं होती है। ठीक है, नेक्स्ट, इस गैल्वेनोमीटर से हम करंट मेजर नहीं कर पाते हैं लार्ज, इसलिए हम इस गैल्वेनोमीटर को कन्वर्ट करते हैं एमीटर में। कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो यहां पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कैसे कन्वर्ट करने वाले हैं हम। कैसे कन्वर्ट करेंगे, a small shunt is connected in a parallel, parallel में कनेक्ट करेंगे तभी एमीटर की रेजिस्टेंस छोटी होगी। With ammeter to increase its range if n times the range increases to galvanometer, अगर गैल्वेनोमीटर की रेंज n गुना बढ़ गई है, कितनी गुना बढ़ गई है, n गुना बढ़ गई है, तो जो शंट की वैल्यू होती है वो होती है जी बटा एन माइनस वन। एक बहुत शानदार लॉजिक बता रहा हूं, ये एस शंट जो हम जोड़ रहे हैं पैरेलल में, shunt is connected in parallel, इसकी वैल्यू छोटी होती है कि बड़ी होती है? सर बहुत छोटा वैल्यू जोड़ते हैं, तो कोई भी चीज छोटा तभी होगा जब उसमें एक नंबर से डिवाइड करोगे। देखो एन माइनस वन से डिवाइड किया, ये रट लो, एक एक पेज का जो सवाल आता है ना एक एक लाइन में सॉल्व होगा, एक एक पेज का जो सवाल आता है ना एक एक लाइन में सॉल्व होगा, ठीक है। Ammeter, ammeter is connected in a series where, where current had to have to be measure. बच्चा यहाँ पे कंफ्यूज होता है कि सर आपने पहले लिखा पैरेलल और अब लिख रहे हो सीरीज। अब पैरेलल में शंट जोड़ा है, मान लिए गैल्वेनोमीटर है, इस गैल्वेनोमीटर में शंट ऐसे जोड़ते हैं, तो पैरेलल जोड़ा, हाँ। अब इसको हम सीरीज में जोड़ेंगे जहाँ हमें करंट मेजर करना होगा। मान ली इस वायर में करंट हमें मेजर करना है, आर में यहाँ पे करंट मेजर करना है, तो इसको ऐसे जोड़ दे, तभी तो करंट मेजर होगा। तो ये टोटल एमीटर होता है। इस एमीटर की रेसिस्टेंस कितनी होगी? इस एमीटर की रेसिस्टेंस होगी parallel combination of S and G, तो S into G divided by S plus G, ये एमीटर की रेसिस्टेंस है। क्लियर है? आइडियल एमीटर का रेसिस्टेंस होता है आपका जीरो। आइडियल एमीटर का रेसिस्टेंस क्या होता है? जीरो। यहां पे लिखा है, कहीं लिखा है? हाँ यहां लिखा है, देखो यहां लिखा है zero resistance, zero resistance for ideal ammeter. Ideal ammeter अगर दिया है तो उसका रेसिस्टेंस होता है जीरो, और किसी भी चीज का जीरो रेसिस्टेंस है तो उसको आप सिंपल वायर की तरह मान सकते हैं, सिंपल वायर मान लेंगे। कहीं एमीटर लगा होगा आइडियल वाला तो उसको क्या मान लेंगे? सिंपल वायर मान लेंगे। लेकिन कहीं वोल्ट मीटर लगाओ तो वोल्ट मीटर की रेसिस्टेंस इनफाइनाइट होती है for ideal. For ideal condition volt meter की रेसिस्टेंस क्या होती है? इनफाइनाइट। आइडियल वोल्ट मीटर का रेसिस्टेंस क्या होता है? इनफाइनाइट। वोल्ट मीटर कैसे बनाते हैं? तो वोल्ट मीटर कैसे बनाते हैं देखिए, large resistance is connected in a series with ammeter और गैल्वेनोमीटर। मुझे लगता है यहां पे मैंने कुछ गलत लिखा है स्टेटमेंट में, जरा बताना क्या गलत लिखा है। मुझे लगता है कि यहां पे स्टेटमेंट मैंने कुछ गलत लिखा है, बताना जरा क्या गलत लिखा है। क्या मैं लार्ज रेसिस्टेंस जोड़ दूँगा सीरीज में भी था गैल्वेनोमीटर, तो यह बन जाएगा तुम्हारा वोल्ट मीटर। ये लार्ज रेसिस्टेंस मैं सीरीज में जोड़ता हूँ, लार्ज रेसिस्टेंस सीरीज में जोड़ता हूँ, इसके जोड़ने से इसकी कैपेसिटी बढ़ जाती है वोल्टेज मेजर करने की। और वैसे भी वोल्टेज मेजर करना है तो वोल्टेज जितना ज्यादा ड्रॉप होगा उतना ज्यादा अच्छी बात है। वोल्टेज तभी ज्यादा ड्रॉप होगा जब रेजिस्टेंस ज्यादा हो। Galvanometer to increase its resistance, uh, range n times to the measuring voltage. Measuring voltage पहले हम जितना मेजर कर रहे थे उससे एन टाइम्स अगर इसकी कैपेसिटी बढ़ानी है तो आर जो हम, आर जो हम जोड़ेंगे होगा G into N minus one, क्योंकि हमें लार्ज रेजिस्टेंस जोड़ना है तो लार्ज तो तभी होगा ना जब जी में हम कुछ मल्टीप्लाई करेंगे। जी है तुम्हारा इनिशियल रेसिस्टेंस, और एन है पहले के रेंज के कंपेयर में कितना गुना ज्यादा रेंज हो गया। फॉर्मूला याद रखिएगा, डायरेक्ट सवाल होगा। क्या मैंने कुछ यहां पे गलत लिखा है? कुछ गलत लिखा है? Not ammeter, बहुत ही स्मॉल रेजिस्टेंस। अबे गधे <laughs> लार्ज रेजिस्टेंस ही होता है। कुछ पढ़ लिख के आए हो कि नहीं? कुछ पढ़ लिख के आए हो कि नहीं? और यहां पे कोई भी चीज गलत नहीं लिखा हुआ है। स्मॉल रेजिस्टेंस जोड़ेगा, निखिल नागर कह रहे हैं स्मॉल रेजिस्टेंस जोड़ेंगे। सुन बेटा सुन, बहुत भोला है तू और बड़ा समय नहीं है मेरे पास अभी, नहीं तो मैं प्यार से समझाता। याद रख ले, याद रख ले, वोल्ट मीटर में यहाँ पे हम बहुत लार्ज रेजिस्टेंस जोड़ते हैं और लार्ज रेजिस्टेंस हम इतना ज्यादा लार्ज जोड़ते हैं, इतना ज्यादा लार्ज जोड़ते हैं कि आइडियल कंडीशन में ये इनफाइनाइट जोड़ते हैं। और ये infinite resistance of ideal volt meter इसलिए तो हो रहा है क्योंकि हम पे बड़ा रेजिस्टेंस जोड़ रहे हैं। तो large resistance is connected in series with ammeter और वोल्ट मीटर दोनों चलेगा। सर लेकिन एमीटर तो करंट मेजर करता है। अबे एक अच्छे एमीटर का रेजिस्टेंस बहुत छोटा होता है क्योंकि शंट पैरेलल होता है, और इससे बहुत बड़ा रेसिस्टेंस अगर मैं जोड़ दूं, बहुत बड़ा रेसिस्टेंस जोड़ दूं, तो ये टोटल तुम्हारा वोल्ट मीटर कहलाएगा। क्यों? क्योंकि ये आर बहुत बड़ा जोड़ोगे तो बहुत छोटा होने से क्या फर्क पड़ेगा, नेट रेजिस्टेंस में तो आप बढ़ा ही देगा। और एक एमीटर एक अच्छे वोल्ट मीटर की तरह बिहेव करने लगेगा जब यहां पे कैपिटल आर जोड़ दोगे तो। तो याद रखना, यहां पे जरूर लिख, एक गलत वर्ड लिखा है, volt meter connected parallel between the points. Volt meter, volt meter, volt meter connected parallel between the points where potential have to be calculated. Volt meter को सीरीज में जोड़ोगे कि पैरेलल में? तो तुम्हें वोल्टेज मेजर करना है तो वोल्टेज मेजर करने के लिए पैरेलल ही जोड़ोगे, ठीक है। चलो चलो कोई बात नहीं। Meter bridge, meter bridge work on the principle of Wheatstone bridge, directly पूछा जा सकता है, याद रखना। मीटर ब्रिज ऐसा होता है, यहाँ पे एक पी रेजिस्टेंस होता है, यहाँ पे एक एस रेसिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस बॉक्स लगाते हैं, यहाँ पे एक मीटर या सौ सेंटीमीटर का एक वायर होता है। क्लियर है? <clears throat> उसके बाद हम क्या करते हैं, यहां से एक गैल्वेनोमीटर लगाते हैं और जॉकी लगा के बैलेंस करते हैं। मान लो यहाँ पे एल लेंथ पे बैलेंस हो रहा तो ये वाला इधर का लेंथ हो जाएगा सौ माइनस एल। तो हम कहते हैं पी बटा एल बराबर एस बटा सौ माइनस एल। क्या होगा? पी बटा एल, बैलेंस कंडीशन में पी बटा एल बराबर एस बटा सौ माइनस एल। अगर ये रेसिस्टेंस तुम्हारा नोन है और ये तुम्हारा अननोन है, अननोन है, तो यहां से अननोन रेसिस्टेंस की वैल्यू निकल जाएगी। पी तुम्हें जानते हो, पी की वैल्यू रखो। ये एल कहां में बैलेंस हुआ है वो तुम्हें पता है, तो ये तुम्हें पता है, तो सौ माइनस एल भी तुम्हें पता है, तो एस निकल जाएगा। सर ये कैसे आ गया? अरे गधे इंसान, एल को इधर ले जा, इसको इधर ले जा, तो लिख सकता है ना P by S is equal to L बटा सौ माइनस एल। ये है तेरा मीटर ब्रिज। पता समझ आया?
बता समझ आया? Next, next, potentiometer wire. Potentiometer wire is based on the potential gradient. Potentiometer wire potential gradient पे बेस्ड होता है। इसका यूज किस किस काम में करते हैं जरा बताना। Use to measure, measure EMF of battery और इंटरनल रेसिस्टेंस, इंटरनल रेसिस्टेंस। और जब इंटरनल रेसिस्टेंस मेजर करते हैं तो इसका फॉर्मूला ये आता है, स्मॉल आर इंटरनल रेसिस्टेंस, एक कैपिटल आर का हम यूज करते हैं, एल टू बटा L one minus one. Sir L two L one क्या है? कुछ नहीं है, जो बड़ा वाला लेंथ होगा उसको ऊपर रख देना और छोटे वाले लेंथ को नीचे रख लेना। NEET में तीन बार इससे सवाल पूछे जा चुके हैं आज तक, मैं अभी करके दिखाऊंगा। और बड़ा आसान होता है, डेढ़ डेढ़ पेज का सवाल आता है, डेढ़ डेढ़ पेज का, उसमें से कुछ मत करो, एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की वैल्यू दी होगी और एक जो बड़ा वाला लेंथ होगा उसको यहां रखना, छोटे वाले लेंथ को यहां रखना, माइनस वन सीधा आंसर आएगा। लेकिन सर इसका लॉजिक क्या है कि आप कह रहे हो बड़े वाले लेंथ ऊपर, क्योंकि रेसिस्टेंस निगेटिव नहीं आ सकता, चाहे इंटरनल हो या एक्सटर्नल। तो रेसिस्टेंस निगेटिव ना आए तो कंडीशन को मारो गोली, जब एल टू बड़ा होगा तभी तो ये पॉजिटिव बनेगा। हाँ सर सही बात है। तो दो यूज तो ये हो गए। तीसरा यूज है to compare, to compare EMF of a cell. क्या करते हैं कि दो सेल को पहले सीधा लगा लेंगे और बोलेंगे कि एल वन पे बैलेंस हुआ, फिर दो सेल को उल्टा लगा लेंगे, बोलेंगे एल टू पे बैलेंस हुआ। तो बताओ ई वन बाई टू का रेशियो, तो याद रखिएगा E one by E two का रेशियो हो जाएगा L one plus L two. चार बार NEET में सवाल पूछा इससे, NEET में कितनी बार सवाल पूछा है? चार बार सवाल पूछा है NEET में इससे, समझ आ रहा? चार बार सवाल पूछा इसमें। अब बताओ क्या मैंने कोई चीज छोड़ी है क्या? कोई चीज छोड़ी है क्या? नहीं, हर एक चीज मैंने आपको डिटेल में करा दिया है, हर एक चीज मैंने आपको डिटेल में करा दिया है। अब चलिए हम आपको सवाल कराएं। तो पहला सवाल आपके टीवी स्क्रीन पर सामने है, सोच समझ के सवाल करिएगा बेटा, बहुत बढ़िया सवाल लिखा है, सोच समझ के सवाल करिएगा, बहुत बढ़िया सवाल लिखा है। Four alpha particle, eight electron are moving from left to right. चार अल्फा पार्टिकल और आठ इलेक्ट्रॉन लेफ्ट से राइट जा रहे हैं, चार प्रोटॉन राइट टू लेफ्ट, <laughs> चार प्रोटॉन राइट टू लेफ्ट, चार प्रोटॉन इधर आए, through a cross section area per second, एक सेकेंड में, देन फाइंड इलेक्ट्रिक करंट। तो इलेक्ट्रिक करंट की वैल्यू बताइए क्या होगा। आओ thank you sir, thank you thank you, बताओ बताइए। हाँ एक कह रहा है सर आरसी नहीं कराया, वाह वाह बेटा वाह, लाओ आरसी करा देते, ले ले। जब हम कैपेसिटर को चार्ज करते हैं तो आज तक NEET में जितने सवाल आए हैं उसमें यही याद रखना है कि At t is equal to zero capacitor capacitor will behave as behave as simple wire. Capacitor सीधा तार की तरह बिहेव करेगा, पूरे सर्किट में जहाँ कैपेसिटर है उसको हटा के तार लगा दो। एंड स्टीडी स्टेट पे, स्टीडी स्टेट, स्टीडी स्टेट में capacitor will behave as open wire, capacitor will behave as, behave as open, open wire. Finally, finally यहाँ पे रेजिस्टेंस लगा हो या ना लगा हो, यहाँ पे पोटेंशियल उतना ही डेवलप होगा जितना बैटरी का पोटेंशियल होता है। ये दो बातें याद रखना। चलिए इसका आंसर बताइए। अंकित मौर्य कह रहे हैं कि सर इसका आंसर तो आएगा जीरो, लॉक करो, लेकिन मुझे लग रहा है कि आप गधे हैं एकदम, जीरो आंसर गलत है। कुछ बच्चे कह रहे हैं आंसर डी होगा, वही सॉरी डी होगा, डी गलत है। बताइए इसका सही जवाब बताइए बेटा। थर्ड बता रहे हैं, बट मेजोरिटी का जवाब है वन, और मेरे हिसाब से सही आंसर इसका वन ही आएगा, सही आंसर इसका वन ही आएगा, वन। <laughs> चलिए कितने लोगों का वन है? है मेजोरिटी का वन है। कई बच्चे बी कह रहे हैं, कई बच्चे कुछ और कह रहे हैं, सब गलत है, फालतू की बात है। आइए हम बताएँ आपको। देखो बेटा, चार अल्फा पार्टिकल, तो चार अल्फा पार्टिकल में कितने चार्ज होंगे? तो एक अल्फा पार्टिकल में टू ही चार्ज होता है, तो चार्ज अल्फा पार्टिकल, अ, चार अल्फा पार्टिकल में एटी चार्ज हो गए, एटी प्लस, और आठ इलेक्ट्रॉन, तो आठ इलेक्ट्रॉन में एट ई माइनस, तो भाई साहब नेट चार्ज तो इसका जीरो हो गया। हाँ, तो बस प्रोटॉन इधर गया है, वही करंट लेके जाएगा। करंट होता है क्यू बाई टी, क्यू हो गया N E by T, time एक सेकेंड बोला है तो नीचे एक रखेंगे। कितने प्रोटॉन? चार प्रोटॉन, तो चार ई आपका सीधा आंसर आ जाएगा, चार ई, चार ई, तो चार ई की वैल्यू रखेंगे one point six into ten to the power nineteen, सोलह चौका चौसठ, सिक्स पॉइंट फोर आंसर। बताइए मजा आया? मजा आया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बढ़िया से देखिएगा सवाल, अच्छा सवाल है। Current flowing through the wire is I बराबर टू टी, आई बराबर two T, two T current है, कितना करंट दिया वो? Two T, simple two T, I बराबर टू टी, आई बराबर two T. Then find average current flowing through the wire in fourth second. तो फोर्थ सेकेंड में कितना एवरेज करंट जाएगा ये बताना है आपको। फोर्थ सेकेंड में कितना एवरेज करंट जाएगा ये बताना है आपको।
चलिए चलिए बताइए, चलिए बताइए, आपको क्या करना है कि करंट दिया और एवरेज करंट पूछा है, तो आपको करना है integration of I into D T divided by D T. बेटा देख के सवाल नहीं होते हैं, करना पड़ता है। नीचे ये वैल्यू तो एक सेकेंड आ जाएगा, तो नीचे एक लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता है। करंट की वैल्यू है two T into D T, integration का लिमिट होगा तीन से चार, दो बाहर टी इंटू डी टी का इंटीग्रेशन होगा T square by two, limit रखेंगे आप तीन से चार, ये कट जाएगा, ये आएगा सोलह माइनस नौ, सोलह माइनस नौ, seven ampere is your correct answer, अगर मैं सही हूं तो सात एम्पियर। What to next का जवाब है सोलह, ये हमेशा गलत ही जवाब देते हैं। प्रियंका रॉय का आंसर है सोलह, गलत है। क्या क्या जवाब दे रहे हैं, सोलह चार आठ सोलह है, इतना गलत करोगे भाई? अगर तुम इतना गलत करोगे तो बात तो सिर्फ current electricity की नहीं है, काइनेमेटिक्स में क्या करोगे तुम? सिंपल इंटीग्रेशन करके, वेलोसिटी का इंटीग्रेशन करके डिस्प्लेसमेंट निकालना होगा। तो ज्योति दत्ता करी सोलह एम्पियर, दीपांशु कह रहे हैं सोलह एम्पियर, सब कह रहे हैं सोलह एम्पियर। भाई साहब तो मैं नौकरी छोड़ देता हूं, जब सोलह ही एम्पियर कह रहे हो तो मैं क्यों पढ़ाने आया हूं, मैं पढ़ाना ही छोड़ देता हूं, सोलह ही ठीक होगा फिर। मतलब आप अपनी हालत देख रहे हैं। अगर सवाल में थोड़ा सा लैंग्वेज कहीं कुछ चेंज कर दिया या थोड़ा सा घुमा दिया तो आप तो फैल जाओगे। आपका आंसर आधों का था चार एम्पियर और आधों का था सोलह एम्पियर, दोनों गलत है, सात एम्पियर आंसर है। क्लियर है क्या? ड्यूटी त्यों ताता, अरे ड्यूटी नहीं ताता, बिंतर बार बिंतर बार बेटा पाउडर खा के आए हो क्या कि पाउडर चाट के आए हो? ड्यूटी क्यों ताता, डीटी नहीं ताता, डीटी नहीं ताता, डीटी ता इंटीग्रेशन ती लिखा और ती में टाइम पूछ दिया, फोर्थ सेकेंड का मतलब होता है तीन से तार सेकेंड, तो तार माइनस वन, तार माइनस थ्री वन आएगा। अबे फोर्थ सेकेंड यहां पे एक्चुअल में वन सेकेंड है, ये one second between three to four second, तीन से चार सेकेंड के बीच में एक सेकेंड का इंटरवल है ये। अरे यार दीती नहीं ताता बेटा, दीती नहीं ताता है, हम तो पता है कि दीती एक एक सेकेंड है, वहां ते चौथा सेकेंड मतलब एक सेकेंड है, दीती नहीं ताता है। चलो आधे तबाल देतो। Which of the following relation is correct for the drift velocity? Drift velocity के लिए कौन सा रिलेशन सही है? अभी अभी फॉर्मूला बहुत अच्छे से तुम्हें सिखाया है, फॉर्मूला बहुत अच्छे से सिखाया है। चलो इस चार में से सही आंसर बताओ। विंटर, अरे बेटा मजाक कर रहा था, कोई बात नहीं, सॉरी सर देखा नहीं, लेकिन एग्जाम में देख लेना है ना बेटा। विंटर बियर कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, मजाक। ये सब चीजें अगर मैं कहता हूं, कुछ बोल देता हूं तो बुरा मत माना करो, ऐसे ही बहुत स्ट्रेस में हो बेटा, ये सब थोड़ा सा बोल देते हैं ताकि तुम्हारा स्ट्रेस कम हो, बाकी कुछ नहीं, तुम बुरा मान जाते हो। चलो ये बताओ, Which of the following relation is correct? One जवाब, दूसरा, चौथा, सारे ऑप्शन बोल दे। एक कह रहा है पहला, दूसरा कह रहा है चौथा, फिर कह रहा है डी, अच्छा वन एंड डी में सी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है, दूसरा भी आ रहा है, तुम खुद चैट बॉक्स में देख सकते हो। भाई साहब, भाई साहब, और ये, ये जो, ये जो आंसर देने का रफ्तार है ना, ये जो आंसर देने का रफ्तार है ना, वो कुछ ऐसा हो जाता है, अगर मैं एक PYQ लाऊं सबका आंसर सेम, PYQ सबका आंसर सेम, क्यों? रटा पड़ा है। यहां देखो तो खुद चैट बॉक्स देखो, खुद चैट बॉक्स देखो एक बार, तुमको दिख जाएगा, सारा सूखा नशा करके आया है। दो एक तीन चार, भाई साहब पहला गलत बा, ये पहला गलत बा। आई बराबर एन ई वी होता है। अरे सर तो क्या हो गया? लाल अक्षर, लाल अक्षर उल्लू बराबर, लाल अक्षर उल्लू बराबर। वीडी को यहां लिखो या आई को यहां लिखो, सर एक ही बात है, इसमें क्या हो गया? दिखने में तो सेम लग रहा है ना, आई बराबर एन ई वीडी या वीडी बराबर एन ई आई, एक ही बात है, लाल अक्षर उल्लू बराबर। भाई ये सही है, ये गलत है। <laughs> अच्छा सर ये, ये दूसरा, दूसरा क्या है? ई बराबर वीडी टाउ बाई एम, ये कहां पर आया तुम्हें? एक्चुअल में वीडी बराबर होता है small E capital E tau by M, तो दूसरा तो गलत ही है ना, ये सही है, ये भी गलत है। ये क्या है? थर्ड, थर्ड तो पता नहीं कुछ अजीब सा लिखा है। ये लिखा है म्यू, सॉरी वीडी बराबर म्यू ई बाई एल, इसका तो कुछ और छोर ही नहीं पता चल रहा, तो सब गलत ही है क्या सर? एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये भी गलत ही है। मैंने कुछ और लिख के दिया था, इन्होंने कुछ और कर दिया उसको। हे भगवान, कब सुधरेंगे ये? सॉरी बेटा, सारा ही गलत है वैसे तो, तुम जो भी आंसर दे रहे थे सारा ही गलत है। ये वी लिखा है मैंने, वी लिखा है, ये मैंने यहाँ पे वी लिख के दिया, तो वी बाई एल। अब सुनना ध्यान से, वी बाई एल को क्या लिख सकते हैं हम? ई, तो ये हो जाएगा म्यू ई। म्यू बराबर आप यहां से लिख सकते हैं, ई को उधर ले जाएं तो वी डी बाई, यही तो आपने पढ़ा है, mu is equal to drift velocity per unit applied electric field. तो थर्ड आपका सही जाएगा, और ये तो गलत है, जे बराबर सिग्मा ये होता है, वी डी बराबर सिग्मा ई नहीं होता है। तो चौथा कैसे आंसर दे रहे थे आप? चौथा कैसे आंसर दे रहे थे? मतलब ये गलत है, इसका सही जवाब तो ये होता है ना, जे बराबर सिग्मा ई आपने पढ़ा है।
यही करोगे तुम NEET में? हाँ, थर्ड भी गलत कर रहा है। हाँ, थर्ड गलत कर रहा है क्योंकि उसमें एक्चुअल में यहाँ पे मैंने वी लिख के दिया था, वी से सही आ जाएगा। देखो बेटा, आप नहीं जानते हो, आप नहीं जानते हो क्या, मैं बता देता हूँ, कोई बात नहीं। पोटेंशियल डिफरेंस, ये वोल्टेज ही तो है, तो वोल्टेज बटा लेंथ इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। कंडक्टर के एंड के क्रॉस अगर पोटेंशियल वी है, कंडक्टर का लेंथ एल है, तो ये ई हो जाएगा, और म्यू बराबर वी डी बाई ई होता है, तो थर्ड सही है। दो कैसे गलत हुआ? टेक्निकल स्माइल करे, दो कैसे गलत हुआ? दो कैसे गलत हुआ? दो सही कैसे हुआ जरा ये बता पहले। पहले तो दो गलत कैसे हुआ छोड़, दो सही कैसे हुआ ये बता चल। एक्चुअल में फॉर्मूला होता है वीडी बराबर इलेक्ट्रिक फील्ड के टर्म्स में E small E capital E tau by M. तो ई बराबर क्या होगा? वीडी इंटू एम, और टाउ नीचे जाएगा। ये देख, कह रहे दो गलत कैसे हुआ, ले लोटी आगे, चल आगे बढ़, छोड़। Which of the following is correct for the Ohm's law? Ohm's law के लिए कौन सा सही है? ओम्स लॉ के लिए कौन सा सही है? ओम्स लॉ के लिए कौन सा सही है, जल्दी बताओ। रटो मत बेटा, थोड़ा सा बुद्धि लगा के चीजें देखा करो। चलो बताओ। सब पाउडर खा के आया आज। पहला वी बराबर I R क्या है? Which of the following is correct for the Ohm's law? पहला पहला पहला, वाह यार, मतलब तुम <laughs> दसवीं क्लास में हो क्या भाई? मेरा पढ़ाना, इतना मेहनत करना सब बेकार। मैं अब जा रहा हूं अपने गांव, दो भैंस खरीदूंगा और चारा बनाऊंगा, चारा खिलाऊंगा और खेती करूंगा। मैं घर जा रहा हूं, मैं नहीं पढ़ा रहा, रहने दे। बेगधे, ये तो सही है, ये भी सही है, ये ओम्स लॉ है माइक्रोस्कोपिक वाला, और ये भी सही है। जे वेक्टर बराबर सिग्मा ई तुम्हें पढ़ाया मैंने, सिग्मा को वन अपन रो लिख सकते हैं, रो इधर चला जाएगा तो रो जे वेक्टर बराबर ई, इसको भी ओम्स लॉ ही कहते हैं, vector form of Ohm's law, ये है vector form of Ohm's law, तो ऑल ऑफ दीज हो जाएगा। <laughs> अच्छा नॉन ऑफ दीज ऑप्शन लिखा है क्या? अरे यार <laughs> ऑल ऑफ दीज लिखा, क्या कर रहा है ये भी सुस्ता नशा करके टाइप किया। ऑल ऑफ दीज सारे सही है, सारे सही है। हाँ तो तू आंसर करना, तू पहला क्यों बोल रहा? तू बोल ऑल ऑफ दीज, तुम्हें ये सही लग रहा, अगर तुम ये भी सही लग रहा, ये भी सही लग रहा, तो बोल ऑल ऑफ दीज है। तो फर्स्ट क्यों कमेंट कर रहा? तो लिख all of these, all of these, सारे ओम्स लॉ है। चल इधर देख, two copper wire having mass ratio two is to one, दो कॉपर वायर है जिनका मासेस का रेशियो है two is to one, and ratio of their area, ratio of their area is one is to two, area का रेशियो वन इज टू टू है। Then find ratio of their resistance, resistance का रेशियो हमसे पूछा है। इसको करना होगा तुम्हें, मैं कुछ नहीं करूंगा, सवाल पढ़ के बता दिया, तुम्हें करना होगा। और अगर तुम आज ये सवाल नहीं कर पाए ना बेटा, तो बहुत गाली सुनोगे। यही यूट्यूब पे लाइव, यूट्यूब पे लाइव कर, कर। सर गुप्ता कह रहे हैं कि सर ऑप्शन ही नहीं था। बेटा ऑप्शन नहीं था तो ऑल ऑफ दीज लिखना तू, तो ऑल तो बोलता। और कोई यहां पे बदतमीजी नहीं करेगा, मतलब तुक्का नहीं लगाएगा। तुक्का लगाना इज वेरी मच बदतमीजी। तुक्का लगाने का मतलब मैं समझता हूं कि तू मेरे साथ बदतमीजी कर रहा है। मैं इतना मेहनत से ये सवाल बना के लाया हूं, सोचा कि neet में कैसे सवाल आते हैं, ये सवाल पूछे जा चुके हैं तो नया क्या पूछा जा सकता है, इतना सोच के मैं सवाल लाता हूँ और तू उसका तुक्का लगा देता है। और तुक्का ही लग रहा है। अगर तुम, अ, बहुत ध्यान से देखोगे कमेंट बॉक्स में तो हर आंसर तुम्हें ऐसे दिखाई देगा, दो फिर तीन फिर चार फिर एक फिर दो तीन चार तीन तीन दो दो एक एक चार चार। देखो कमेंट बॉक्स में तो तुम, तुम मुझे एब्यूज कर रहे हो, तुम एब्यूज कर रहे हो मुझे बेटा, एब्यूज कर रहे हो तुम। इतने मेहनत से सवाल बना के लाओ और तुम तुक्का लगाते हो। चलो कोई बात नहीं, मैं कर देता हूं, मैं कर देता हूं। रेसिस्टेंस बराबर रो एल बाई ए होता है, यहां पे कहीं भी मास नहीं दिख रहा तो हमें मास लाना पड़ेगा। हमें डेटा एरिया और मास का दिया हुआ है तो हम उसके हिसाब से चलते हैं, एरिया और मास के हिसाब से। हमें एरिया रखना है तो हम क्या करते हैं, ऊपर में एरिया और नीचे एरिया से मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं। तो लेंथ इंटू एरिया ये वॉल्यूम हो जाएगा, तो रो इंटू वॉल्यूम बटा एरिया का स्क्वायर। अब हम जानते हैं कि डेंसिटी बराबर होता है, डेंसिटी, डेंसिटी बराबर होता है मास बटा वॉल्यूम। तो वॉल्यूम बराबर क्या हो जाएगा, मास बटा डेंसिटी। वॉल्यूम बराबर, वॉल्यूम को इधर ले जाओ, वॉल्यूम बराबर क्या हो जाएगा, मास बटा डेंसिटी। तो आप वॉल्यूम को लिख सकते हैं मास बटा डेंसिटी, ये रो पहले से था, एरिया का स्क्वायर। अब दोनों वायर किसका बना है, कॉपर का, तो कॉपर कॉपर तो density same and resistivity same, तो resistance is proportional to M बटा ए स्क्वायर होगा। Resist, resistance is proportional to M बटा ए स्क्वायर। अब आर वन बटा are to का वैल्यू लिखोगे तो पहले M one by M two आएगा। M one by M two बोलो क्या दिया हुआ है sir, two is to one.
और एरिया देखो नीचे है तो आर वन में नीचे ए वन आएगा, तो नीचे ए वन, ए वन ये रहा, तो वन इज टू टू का होल स्क्वायर, तो ये आएगा eight is to one, eight is to one. चौथा जवाब है, कोई नहीं दे रहा था चौथा जवाब, अभी भी बच्चे दो दे रहे हैं। एक तो कह रहा है रॉन्ग ऑप्शन है, एक तो कह रहा है रॉन्ग ऑप्शन है। अब आपको पता चल रहा है कि सारे कंसेप्ट आते हुए, सब कुछ आते हुए आप सवाल क्यों नहीं कर पाते हैं। हम्म, अब आपको पता चल रहा है, आपको ये चीज सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि हमें सारे कंसेप्ट आते हैं, सब कुछ आते हैं, मास्टर ने अभी सब कुछ रिवाइज भी कराया, फिर हम क्यों नहीं कर पाते हैं। हम्म, क्यों नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट देखिए बेटा, बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, मेहनत से बना है, देखना। Find equivalent resistance between X and Y. ये रहा पॉइंट एक्स, ये रहा पॉइंट वाई, सारे equal resistance R R R R, X and Y के बीच में रेजिस्टेंस बताओ। चलो find equivalent resistance between X and Y, करो करो, कलम कलम निकालो, तुरंत कलम निकालो, रगड़ो कलम कलम कलम, घिसो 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 घिसो, कलम घिसो और बताओ, करो। Find equivalent resistance between X and Y. ये रहा एक्स और ये रहा वाई, इसके बीच में इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस निकालना है। चलिए, कोई भी एक ऐसा सवाल नहीं है जिसमें सारी जनता एक साथ सेम आंसर दे रही हो। कोई भी ऐसा सवाल नहीं जिसमें सारी जनता, अच्छा इस बार है नहीं, फिर गड़बड़ कर दिया, चार तीन एक चार दो एक, कमेंट बॉक्स देख जरा, कोई बात नहीं करता हूं। ये पॉइंट है एक्स और ये पॉइंट है वाई, तो सिंपल वायर है, इधर तो वायर नहीं है, यहाँ पे तो सीधा रेजिस्टेंस आ गया, फिर रेजिस्टेंस आ गया, लेकिन यहाँ पे सिंपल वायर लगा, तो ये भी पॉइंट होगा एक्स, ये भी पॉइंट होगा एक्स, ये भी पॉइंट होगा एक्स, ये वाई, ये पॉइंट वाई होगा क्या? नहीं, रेसिस्टेंस है, ये रेजिस्टेंस है तो ये एक्स भी नहीं होगा, तो इसको मान लेते हैं हम जेड। जिस दो पॉइंट के बीच में रेसिस्टेंस चाहिए उसको हम साइड में रखते हैं, उसको कहाँ रखते हैं हम? साइड में रखते हैं। यहां से शुरू करते हैं, एक्स और जेड, तो जेड अननोन बीच में रखते हैं। ये रेसिस्टेंस एक्स एंड जेड के बीच है, बना लिया सर, एक्स एंड जेड के बीच, ये भी एक्चुअल में एक्स एंड जेड के बीच है। ओ भाई साहब, अब ये जेड एंड वाई के बीच है, ओके, और ये ध्यान से देखिए, एक्स एंड वाई के बीच, एक्स कहां है सर, एक्स है, ये वाई डायरेक्ट यहां पे ऐसे लगेगा, ये तुम्हारा सर्किट बनेगा। तो साहब आर और आर ये हो गया R by two, R by two R three R by two, three R by two को इस आर के साथ पैरेलल करेंगे तो into R divided by three R by two plus R, R common निकाल के इस आर से कैंसिल कर दो, और नीचे बेटा आएगा आपका एलसीएम दो पांच, तो तीन बटा पांच आपका आंसर आ रहा, तीन बटा पांच आपका आंसर आ रहा। थर्ड, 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 दो से दो कटेगा और यहां पे एलसीएम लेंगे तो प्लस दो, नीचे आ गया पांच, ऊपर आ गया तीन, three R by five, third answer. मजा आया, मजा आया? आइए आगे देखते हैं। Next, a wire having resistance per unit length is 6 ohm. मजा आएगा, मजा आएगा। A wire having resistance per unit length is 6 ohm per meter. Then find resistance along the side of a square of side length 50 centimeter. आओ आओ, सदाब रहमान का I am go to जंगल, तो भाग के जंगल से ही आया था बेटा, तू पैदा ही वहीं लिया है। चल चल, एक बार फिर थे बता दो, एक बार फिर थे बात दो, एक बार फिर से भात दो, कितना भात खाएगा? पूरा क्वेश्चन नहीं दिख रहा है, इसलिए कहता हूं गोली खा के आया कर, पाउडर चाट के आ जाता है तू। चलो बताओ, फिर से वही चीज, दो दो चार तीन, स्क्वायर है जिसका साइड लेंथ है हाफ मीटर का, एक मीटर के रेजिस्टेंस दिया हुआ है, रेजिस्टेंस पर यूनिट लेंथ, तो आधे मीटर का रेजिस्टेंस हो जाएगा तीनों, ये भी आ, हर एक साइड का रेजिस्टेंस हो जाएगा तीनों। अब अलोंग द साइड पूछा है तो कोई सा भी साइड के अलोंग, मान लो पॉइंट ए एंड बी, तो साहब ये तीन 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 हो जाएंगे तुम्हारे सीरीज में नौ, और ये तीन हो जाएंगे यहां पे अकेला, नाइन एंड थ्री पैरेलल में, तो nine multiply three plus nine plus three twelve, तो ये आ जाएगा तुम्हारा चार, नौ बटा चार आंसर आ रहा, नौ बटा चार ओम आंसर आ रहा, नौ बटा चार ओम आंसर आ रहा। थर्ड आंसर बता रहे हैं जय कश्यप।
हम्म, जय कश्यप बता रहे हैं, हालांकि बहुत सारे बच्चों का दो आया है, नॉट इन ऑप्शन। वाह वाह मेरे भाई वाह, नॉट इन पैरेलल में, वेरी गुड। आइए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, बढ़िया सवाल है। हर एक PYQ देख के उसके जैसा नया सवाल बनाए, क्योंकि PYQ का तो आंसर रटा हुआ है, PYQ का तो आंसर रटा हुआ है ना। आओ, find V A minus V B. ये सर्किट बना है, यहाँ पे ये दो, अ, ये आर है, ये बनाया नहीं इसने, आर है, ये तुम्हारा आर है, ये सिक्स एम्पियर करंट जा रहा है, आर वन आर टू बोल दो इसको। इधर से सिक्स एम्पियर करंट जा रहा है, इधर से टू एम्पियर करंट जा रहा है, दो वोल्ट की बैटरी है, यहाँ पे पांच ओम का रेजिस्टेंस है। तुम्हें पूछा है ए पॉइंट और बी पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा। आओ आओ, ऐसे NEET में तीन बार सवाल पूछे, तीन बार ऐसे सवाल पूछे, तीन से चार बार पूछे, सोलह में, बारह में, अठारह में, तीन से चार बार ऐसे सवाल पूछे। उसको देखते हुए एक नया सवाल फॉर्म किया है। बताओ, मजा आएगा, करो अटेम्प्ट करो। आओ, वाह यार, सब बच्चे अटेम्प्ट कर रहे हैं, बहुत अच्छे बच्चे हैं यार, बच्चे बहुत अच्छे हैं। सर्वे शर्मा कह रहे हैं सर हमको मॉडर्न फिजिक्स में प्रॉब्लम थी, आपका वीडियो देखकर सब सॉल्व हो गई, बहुत बहुत अच्छी बात है। ये जानबूझ के मैंने आंसर नहीं दिया है, क्योंकि आंसर देता ना तो बच्चे एबीसीडी तुक्का मारते। पहला जवाब आ रहा है एक बत्तीस माइनस छः, एक बत्तीस माइनस छः। अच्छा एक और बात है यहाँ पे समझना, तीस, three R by five, okay okay okay, three R one by five, okay, ये आर वन है ये are to है, ये देख लेना। तो R one by R two क्या आ रहा, और, अ, टू वोल्ट चार छः, अच्छा चार भी आ रहा है, दो भी आ रहा है, अच्छा छः दो चार छः माइनस बत्तीस, एक बत्तीस है एक माइनस बत्तीस, ओके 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 ओके, अट्ठाईस, ओहो हो अट्ठाईस अट्ठाईस अट्ठाईस, बिल्कुल बहुत बढ़िया जा रहे, जा रहे बेटा, बहुत बढ़िया जा रहे हैं। आठ वोल्ट, आठ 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 भी आया है, आठ भी आया, अरे वाह यार, आठ वोल्ट भी आया, अट्ठाईस वोल्ट माइनस बत्तीस वोल्ट, दो वोल्ट, चार वोल्ट, ये माइनस छः बत्तीस, एक वोल्ट, बहुत बढ़िया, सही जा रहे बेटा, सही जा रहे हैं। अच्छा नौ बटा चार, ओ माई गॉड, नौ बटा चार भी एक आंसर आया। तो आओ आओ, come on come on come on, thirty eight, very good very good very good, thirty eight volt भी आया आंसर।
बहुत बढ़िया। 1.2, very good very good very good, 1.2 volt, come on come on come on, 13 volt, बहुत बढ़िया, 13 volt, 13 volt, come on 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 come on, बस इतना ही आया। चल अच्छा, अगर मैं ऑप्शन देता बेटा तो चार ही ऑप्शन आंसर निकलते। कितने कितने तेजस्वी हो बेटा, कितने तेजस्वी हो। एक सवाल के तुमने कितने आंसर बताए? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, 13 तरीके के अलग अलग आंसर आ रहे हैं सर। एक 10 वोल्ट भी है, 14 तरीके के अलग अलग आंसर आ रहे हैं भाई साहब। अगर मैं सवाल लिखता, चार ऑप्शन देता तो तुम तुक्का मार के चार ही आंसर ला पाते। देखो कितना अच्छा हुआ कि 14 आंसर आ रहा है अलग अलग तुम्हारे। आओ करके दिखाता हूं। भगवान सुनो, यहां पे R1 की एग्जैक्ट वैल्यू में नहीं पता, ये पॉइंट ए और ये पॉइंट है बी। अगर R1 की एग्जैक्ट वैल्यू पता होती तो हम लिख देते सीधा सीधा कि यहां पे 6 एम्पियर करंट जा रहा है, ये करंट ही तो है 6 एम्पियर, एरो भी लिया है यहां पे देखो, करंट 6 एम्पियर इधर जा रहा है, इधर 2 एम्पियर की हमें देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती, तो यहां पे हम ड्रॉप निकाल लेते हैं, लेकिन R1 हमें नहीं पता। NEET में भी ऐसा ही हुआ था। और सर इधर से R2 भी हमें नहीं पता, नहीं तो जाने का रास्ता किधर से बनाए हम, कैसे जाएं? तो जाने का रास्ता ये बना सकते हैं, इधर से चलते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, फिर इधर 5 ओम में जाते हैं, यहां पहुंचते हैं, फिर इस 2 वोल्ट को क्रॉस करके यहां आ जाते हैं। तो ए से चल के हम बी तक इस रास्ते से पहुंच सकते हैं। लेकिन सर यहां पे हमें करंट नहीं पता। बेटा इधर अगर 6 एम्पियर गया, यहां पे तो एक ही, सॉरी इस पॉइंट पे तो दो ही वायर है, एक जा रहा है एक आ रहा है, तो इधर से 6 एम्पियर आया होगा। हाँ सर, जब यहां पे 6 एम्पियर आया होगा तभी तो इधर 6 गया होगा। हाँ, तो इधर से 6 एम्पियर आया होगा। अरे भाई यहाँ पे इस पॉइंट पे दो ही तो वायर है, इधर से जो करंट आएगा वही तो ऊपर जाएगा, तो यहाँ पे 6 एम्पियर इधर से आया होगा। सर इसमें कितना होगा, 2 एम्पियर जा रहा, हमें पता ही नहीं करना। बैटरी से कितना करंट जा रहा, बैटरी से कितना भी करंट जाए, लोअर से हायर जाऊंगा तो ये प्लस 2 वोल्ट जोड़ देगा। अब मान लो ए पर पोटेंशियल है कुछ वी ए, ऐसे चलो करंट के अपोजिट डायरेक्शन में जाते हैं तो यहां पे प्लस I R आता है, और ऐसे जाएंगे तो ये प्लस 2 वोल्ट आएगा। यहां पे पहुंच गए, यही पॉइंट बी है, बराबर वी बी। ये हो गया तुम्हारा पांच छक तीस और प्लस दो तीस प्लस दो is equal to V V. ये रहा आपका वी ए। वी वी को इधर लाओ तो V A minus V B is equal to minus thirty two volt. चार बार ऐसा सवाल NEET में अभी तक पूछा गया है, एक बच्चे का सही था, minus thirty two volt is your answer, minus thirty two volt. बारह अठारह बत्तीस प्लस बत्तीस नहीं होगा, V A minus V B है, ये जवाब होगा आपका minus thirty two volt. Plus thirty two कैसे आ रहा है बेटा बता एक बार। अंशु कुमार मैं यहीं खड़ा हूं, बोल अंशु। महेश कैसे बेटा, संतोष कैसे बेटा बता।
बता। आ गया ये? हेलो बच्चों, मैं मनीष राज, आपका एमआर सर। बेटा यार मुझे बड़ा इच्छा है तेरे से मिलने की। सुन, यहां पे एक बात बताता हूं, जब तुम रेसिस्टेंस को क्रॉस करते हो तो ये पोटेंशियल में चेंज लाता है। कितना चेंज लाता है? आईआर चेंज लाता है। करंट की डायरेक्शन में जाएंगे तो माइनस आईआर चेंज लाएगा, in direction of current, in the direction of current. और करंट के अपोजिट जाते हैं तो प्लस आईआर चेंज लाता है। जैसे ऐसे करंट जा रहा, ऐसे करंट जा रहा, तो इधर से इधर जाएंगे ना तो हमें माइनस आईआर का डिक्रीज कर देगा पोटेंशियल, और करंट के अपोजिट जाएंगे तो पोटेंशियल आईआर से बढ़ा देगा। और बैटरी में हमेशा लोअर से हायर जाते हैं तो प्लस वोल्ट ज्यादा बढ़ा देता है, हायर से लोअर आते हैं तो माइनस we volt होता है। इसमें फर्क नहीं पड़ता कि करंट किस डायरेक्शन में जा रहा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि करंट किस डायरेक्शन में जा रहा है। क्लियर है? क्लियर है? Find the current I one in the given arrangement. इस गिवन अरेंजमेंट में I one की वैल्यू बतानी। यहां पे करंट I one दिया हुआ है, ये I one, ये I one current की वैल्यू बतानी है। चलो करो, I one की वैल्यू बताओ। सर जंक्शन रूल से कैसे सॉल्व करेंगे? जंक्शन रूल से सॉल्व करने की जरूरत बेटा नहीं है, ये चल के ही सॉल्व हो जाएगा, तो जंक्शन रूल क्यों लगाओगे? आज तक neet में एक भी सवाल नहीं है जिसमें जंक्शन रूल लगाने की जरूरत पड़े। चलो चलो करो। सुनो, यहां पे हम पॉइंट पोटेंशियल मेथड से जा सकते हैं। मान लो यहां पे मैं जीरो वोल्ट पोटेंशियल मान रहा, एज्यूम करता हूं। कितना पोटेंशियल माना मैंने? जीरो वोल्ट पोटेंशियल माना। तो, तो यहां पे पोटेंशियल कितना होगा? अगर ये जीरो वोल्ट है तो यहां पे पोटेंशियल कितना होगा? सर हमें नहीं पता, क्योंकि एक ओम से हम उधर पोटेंशियल गेस नहीं कर सकते। हां यहां जीरो वोल्ट होगा क्योंकि सिंपल वायर है, इधर भी हम गेस नहीं कर सकते, कोई बात नहीं। ये जीरो, ये भी जीरो, क्योंकि ना तो रेसिस्टेंस है ना तो बैटरी है, ये जीरो, ये प्लस फोर होगा। सर कैसे पता चला? ये चार वोल्ट का डिफरेंस देगा, लो से हाई जाएंगे तो जीरो में चार बढ़ा देगा, और ये दो वोल्ट की बैटरी और लगी तो जितना पोटेंशियल यहां होगा उसमें दो और ऐड कर देगा, तो ये प्लस छह वोल्ट होगा। क्लियर है क्या? अब इसी सर्किट में देखो कि इस रेसिस्टेंस के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस पैदा ले रहा है, ये छह वोल्ट है, ये जीरो वोल्ट है, तो छह वोल्ट का डिफरेंस है, तो ये छह वोल्ट बटा एक ओम का रेजिस्टेंस छह एम्पियर करंट इधर आएगा, तो इधर से छह एम्पियर करंट ऐसे बह के आएगा। सर ठीक है, बढ़िया लग रहा देख के। अच्छा, यहां पे चार वोल्ट पोटेंशियल, यहां पे जीरो वोल्ट पोटेंशियल है, तो पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से यहां पे चार एम्पियर का करंट फ्लो करके आएगा, पोटेंशियल डिफरेंस बटा रेसिस्टेंस। तो चार इधर से आया, छह इधर से आया, तो टोटल I one हो जाएगा दस एम्पियर का current. Third is your correct answer.
Third is your correct answer, third is your correct answer. Clear है क्या? चलिए नेक्स्ट देखते हैं फटाफट। ये सवाल देखिए, इसको कहते हैं हम लैडर सर्किट। क्या कहते हैं इसको? Ladder circuit. Ladder circuit क्या होता है? The resistance between the terminal P and Q of the given infinity long circuit will be. ये लैडर सर्किट है जिसमें ये पॉइंट पी है, ये क्यू है, यहां पे दो, दो और ये दो लगा, इसका एक यूनिट ये हो जाएगा। लैडर सर्किट में एक पर्टिकुलर यूनिट का रिपीटेशन से सर्किट बहुत इंफिनिटी तक ज्यादा दूर तक बना होता है। इसका जो बेसिक यूनिट होगा ना बेटा, वो क्या होगा देखना, ये होगा इसका बेसिक यूनिट, ये होगा, देखो ये इसका बेसिक यूनिट है, ऐसे ऐसे, ये दो, यहां पे दो और यहां पे दो, दो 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 दो। अब आपसे पूछा है कि इसी के रिपीटेशन से बहुत सारे, बहुत सारे ऐसे ही सर्किट बने हुए, तो पी और क्यू के बीच में इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस क्या होगा। एक बात बताओ, मैं तुम्हें डायरेक्टली एमआर स्टार बताता हूं, सुनना सुनना। मान लो कि इस पूरे में से एक यूनिट हटा दो, ये वाला दो दो दो, ये एक यूनिट हटा लो। यहां पे ए और बी के बीच में हम एक्स रेसिस्टेंस मान लेते हैं, सब कुछ को हटा के एक्स मान लेते हैं। अच्छा सर आपने यहां पे एक्स मान लिया, हाँ। अब वैसा ही एक और यूनिट लगा दूं तो पी और क्यू के बीच में इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा? सर आपने एक यूनिट हटा के रेजिस्टेंस अगर पूरे जोड़ के एक्स माना है तो एक और लगा दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक्स ही रहेगा। सर ठीक है। अब मुझे बताओ, इसको पैरेलल में जोड़ूंगा तो एक्स और टू ओम का पैरेलल कॉम्बिनेशन मान लो वाई आया, जो भी आप तुम निकाल लो, तो ये रहा पी, यहां पे आ गया रेजिस्टेंस तुम्हारा दो ओम, यहां पे आएगा दोनों का जोड़ के वाई, और यहां पे आएगा दो ओम और ये बनेगा क्यू। अब एक बात बताओ, इन तीनों का जोड़ के तुम्हारा फाइनल आंसर आना है, इन तीनों का जोड़ के जो फाइनल रेसिस्टेंस आएगा पी और क्यू, तुम्हें नहीं लग रहा दो दो चार ओम, चार ओम से ज्यादा आएगा? इस एमआर स्टार को अगर तुमने फील कर लिया ना साहब, तो डेढ़ पेज का आंसर एक लाइन में, डेढ़ पेज का आंसर एक लाइन में, वही आंसर सही होगा जिसमें पी क्यू चार ओम से ज्यादा होगा। देख लो, देख लो, रूट थ्री माइनस वन, तो रूट थ्री की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन वन, जिसमें से एक घटाओगे तो पॉइंट सेवन, पॉइंट सेवन को दो से गुना करोगे चार नहीं आएगा। रूट थ्री होगा तुम्हारा one point seven plus one, तो ये हो जाएगा two point seven, two point seven one का दो से मल्टीप्लाई करो तो चार से ज्यादा आएगा, ये सही लग रहा। रूट थ्री माइनस वन गलत है, रूट थ्री प्लस वन तो ये थ्री पॉइंट सेवन गलत है, दूसरा आंसर। और कैपेसिटर पे बेस्ड भी ऐसा सवाल आ सकता है, रेसिस्टर पे बेस्ड भी सवाल आ सकता है, एग्जाम में आ सकता है। क्वाड्रेटिक से आपने आज तक सॉल्व किए होंगे, जरूरत नहीं है, ये देख लीजिए। खत्म खत्म। हम्म। कितने लोगों को मजा आया तो जोरदार एक बार आग लगा के कमेंट बॉक्स में बता दो कि सर ये था एकदम जोरदार।
ये था एकदम खतरनाक। इसी तरीके से आप सोच के सही आंसर निकाल सकते हैं, इसी तरीके से सोच के आप सही आंसर निकाल सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। A battery of EMF 10 volt with internal resistance 1 ohm is being charged by the 180 volt DC supply using a resistance 10 ohm. Then terminal voltage of the battery is. सुनो, बैटरी है जिसका ईएमएफ 10 वोल्ट है, ये मेरा बैटरी है जिसका ईएमएफ 10 वोल्ट है और इंटरनल रेसिस्टेंस इसका 1 ओम है। इसको हम चार्ज कर रहे हैं, किससे चार्ज कर रहे हैं? 120 वोल्ट के डीसी बैटरी से। 120 वोल्ट की डीसी बैटरी से चार्ज कर रहे हैं और हमने उसमें 10 ओम का रेजिस्टेंस लगाया है, सीरीज में 10 ओम का रेजिस्टेंस लगाया, तो ये सर्किट बनाएँगे। अब जो डोमिनेटिंग बैटरी होगा जिससे हम चार्ज करने वाले हैं उससे करंट निकलेगा, और ऑब्वियस सी बात है निकलेगा, 120 वोल्ट डोमिनेटिंग होगा, घूम के इसके अंदर करंट घुसेगा। तो इस सर्किट में इस करंट की वैल्यू निकाल लो, तो क्लोज लूप में चलोगे तो 120 में से 10 घटाओगे तो आएगा तेरा 110 बटा रेजिस्टेंस हो जाएगा तुम्हारा 11, ठीक है। तो 10 एम्पियर तुम्हारा करंट आएगा, 10 एक 11। अब जिसका चार्जिंग हो उसका टर्मिनल पोटेंशियल होता है E प्लस I R. E बोल सर 10 वोल्ट, आई बोल सर 10 एम्पियर, आर बोल 1, तो ये हो जाएगा तुम्हारा 20 volt correct answer. First is your correct answer. बढ़िया सवाल है। एम ए मेरा कह रहा है सर घटिया रूल एकदम, एकदम बटे बहुत बढ़िया घटिया रूल है, लेकिन एक बात तेरे शकल से तो घटिया नहीं है यार, <laughs> तेरे शकल से तो घटिया नहीं है। हाँ घटिया है मैं मानता हूं, उससे अच्छा तो क्वाड्रेटिक से कर लेते ना, वो अच्छा है। तो क्वाड्रेटिक का सॉल्यूशन तुम्हें कहीं मिल जाएगा, है ना, तुम कर लेना। 20 volt is your correct answer. Next, in the given figure equivalent resistance between the point P and Q. P and Q के बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। ये पॉइंट पी है और ये एक पॉइंट क्यू है, इसके बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालना है। सुन मेरी बात, ये पी और क्यू में डायरेक्ट कनेक्टेड है, हाँ सर। ये पी से एक वायर गया 2 ओम का, यहां पे 2 ओम लगे हैं और ऐसे लगा है 3। एक बात बताओ, ये 2 ओम, ये 2 ओम और ये 2 ओम तीनों सीरीज में होंगे? हाँ सर, इसके बीच में कोई डिस्टर्बेंस नहीं तो सीरीज में है। तो ये 2 2 2 क्या 6 ओम हो जाएंगे? हाँ। इस 6 ओम का इनिशियल पॉइंट और लास्ट का पॉइंट एक ही जगह पे कनेक्टेड है, तो ये पूरा सर्किट शॉर्ट सर्किट हो गया। ये क्या हो गया? ये तेरा हो गया शॉर्ट सर्किट। क्या हो गया? Short circuit. अगर ये शॉर्ट सर्किट हो गया तो ये 2 ओम और 2 ओम सीरीज में हो जाएंगे, 2 2 4, और 4 और 2 को पैरेलल करोगे तो रेसिस्टेंस बिटवीन पीयू की हो जाएगा 4 इंटू दो डिवाइडेड बाई चार प्लस दो, तो होगा आठ बटा छह, मतलब चार बटा तीन ओम। दूसरा जवाब आपका सही होगा, दूसरा जवाब आपका सही होगा। समझ में आ रहा है बेटा? इसको मैं एक बार ड्रॉ करता हूं, कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं। पी से डायरेक्टली गया ये 2 ओम, हाँ सर ठीक है, क्यू, यहां से एक आर और आर लगा ऐसे, यहां से एक आर, दो ओम का, और ये एक आर दो ओम का, ऐसे दो ओम का, दो ओम का। अब सुनना मेरी बात, यहां से ऐसे दो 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 ये तीनों सीरीज में है, तो ये हो जाएगा तुम्हारा छह ओम, और ऐसे जोड़ दिया। तो बताओ छह ओम का पहला टर्मिनल और छह ओम का दूसरा टर्मिनल एक ही साथ कनेक्टेड है, तो शॉर्ट सर्किट इसी को तो कहते हैं। इस दो ओम का पहला और दूसरा अलग अलग पॉइंट पे है कि नहीं है? इस दो ओम का पहला और दूसरा अलग अलग पॉइंट पे है कि नहीं है? हाँ, तो दो दो चार और चार और दो तुम्हारा पैरेलल में हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट, नेक्स्ट, ये पोटेंशियोमीटर वायर का बहुत बढ़िया सवाल, और ऐसे सवाल पूछ, सॉरी मीटर ब्रिज का ये। For the balance state metre bridge as shown in a find x, shown in find x. ये तुम्हारा मीटर ब्रिज है। मीटर ब्रिज में फॉर्मूला बताया था कि एक नोन एक अननोन रेजिस्टेंस होता है, तो चार बटा एक्स बराबर ये लेंथ चालीस और टोटल लेंथ सौ का होता है, तो ये बचा हुआ साठ। जीरो से जीरो कटेगा, चार से चार कटेगा, तो एक्स बराबर आ जाएगा छह volt. छह volt is your correct answer. भाई साहब मीटर ब्रिज के ऐसे ही आसान सवाल neet में कई बार रिपीट किए हुए हैं, neet में कई बार रिपीट किए हुए हैं। छह छह वोल्ट आपका आंसर आएगा। बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। Next, next, in the circuit potentiometer wire का बढ़िया सवाल। In the circuit, in the figure potentiometer wire AB of length L, ये टोटल लेंथ पोटेंशियोमीटर वायर का है आपका L, of length L and resistance nine R, इसकी रेसिस्टेंस है बेटा नाइन आर, इसका लेंथ है एल और इसकी रेसिस्टेंस है nine R, nine R. Join to the cell D of EMF E, ये डी सेल है जिसका ईएमएफ ई है, and internal resistance is smaller, internal resistance is smaller. The EMF of the cell C is E by two, EMF of cell C जिसका ईएमएफ है E by two, and its internal resistance is two R, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है two R. The galvanometer G will shows no deflection when the length AJ is equal to, AJ की लेंथ कितनी होगी जिसके लिए गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन जीरो शो हो रहा है। बेटा पोटेंशियोमीटर वायर का कंसेप्ट समझना, पोटेंशियोमीटर वायर का ये बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है कि अगर यहां से करंट जीरो जा रहा तो ये सर्किट एक अलग ही है, इसको हटा लो, यहां पे करंट बह ही नहीं रहा, तो करंट बह कहां रहा है? यहां से जो करंट आई आया वो गया कहां? पूरा का पूरा इसमें गया, पूरा का पूरा इसमें गया। तो I current की वैल्यू बताओ कितनी होगी? सर बैटरी का ईएमएफ ई बटा यहां से क्लोज लूप में हम चलेंगे, इसका रेजिस्टेंस नाइन और इसका आर, तो ये हो जाएगा टेन आर। इतना करंट बह रहा है। अब इतने करंट की वजह से पूरे इस एबी वायर में कितना पोटेंशियल डिफरेंस आएगा? तो टोटल पोटेंशियल डिफरेंस जो एबी वायर में आएगा वो आएगा ई बटा दस आर इंटू नाइन आर, क्योंकि इसका लेंथ नाइन आर है। तो ये potential difference total potentiometer wire का हो गया। अब मैं आपसे पूछ-, पूछूं कि potential difference per unit length कितना होगा, तो टोटल लेंथ है एल, एल से डिवाइड करो तो ये होगा तुम्हारा nine small R E अच्छा स्मॉल are से स्मॉल are cut जाएगा, सॉरी, नाइन ई बटा दस एल, ये आ गया तुम्हारा potential drop per unit length. एक यूनिट लेंथ में इतना पोटेंशियल ड्रॉप है, तो एजे का लेंथ स्मॉल एल मान लेते हो तो इसमें कितना पोटेंशियल ड्रॉप होगा, तो ये होगा नाइन ई बटा दस एल इंटू स्मॉल एल, इतना पोटेंशियल ड्रॉप होगा। और यही पोटेंशियल ड्रॉप इस सेल के बराबर है ई बाई टू के बराबर। देखो यहां से चलो, यहां से जाओगे, यहां पे पोटेंशियल ड्रॉप कितना मिलेगा sir, E by two. Current है नहीं तो इसके इंटरनल रेजिस्टेंस में करंट है नहीं, करंट नहीं है तो इसके इंटरनल रेजिस्टेंस में कोई ड्रॉप नहीं मिलेगा। तो तुम यहां पहुंच गए, जब यहां पहुंचे तो टोटल ड्रॉप मिला तुम्हें ई बाई टू का, तो ये हो जाएगा तुम्हारा ई बाई टू। यहां से ई से ई कैंसिल, टू से कैंसिल करोगे तो बेटा ये होगा फाइव, तो स्मॉल एल बराबर आ गया फाइव कैपिटल एल बटा nine, five L, five capital L बटा नाइन, फाइव कैपिटल एल बटा नाइन। दूसरा जवाब है। बहुत बढ़िया सवाल है बेटा। पोटेंशियोमीटर वायर का कंसेप्ट थोड़ा थोड़ा धुंधला धुंधला आपको याद होगा तो ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। मेन सर्किट में करंट इतना है तो टोटल पोटेंशियल ड्रॉप इतना होगा, तो potential drop per unit length इतना होगा। एक यूनिट लेंथ का पोटेंशियल ड्रॉप अगर इतना है तो स्मॉल एल लेंथ का पोटेंशियल ड्रॉप इतना आएगा। बढ़िया, बीट नीट फिर आ गया, ये रोज आ जाता है। गोली खा के आया कर बेटा तभी समझ आएगा, गोली खा के आया कर तभी समझ में आएगा। बेटा नया सवाल फॉर्म किया तुम्हारे लिए, बताओ मजे आए कि नहीं आए? आप आएंगे ना सर, PYQ कराओगे तब आएंगे। आओ इधर, the balance length with a cell in a potentiometer experiment is L. On the shunting the cell with the resistance of capital R, shunting the cell with the resistance capital R, the balance length become L by 2. Then the internal resistance of the cell is, गोली मारो पूरे कंसेप्ट को, समय नहीं है अभी। जब भी इंटरनल रेजिस्टेंस की बात हो ये याद रखो, ये याद रखो, ये वही जिस रेजिस्टेंस का हमने यूज किया कैपिटल आर, इसकी वैल्यू ये आर ही दिया हुआ है। बड़ा वाला लेंथ बोलो सर एल, छोटा वाला लेंथ बोलो सर एल बाई टू, तो टू ऊपर चला जाएगा माइनस वन, एल से एल कटेगा, दो में से एक जाएगा, आर इंटू एक बराबर आर, आंसर खत्म, थर्ड आंसर, थर्ड आंसर। ये पूरा मैकेनिज्म होता है, पूरा थ्योरी होता है, आपको ये याद रखना है कि जब भी इंटरनल रेजिस्टेंस की बात करेगा तो जिस एक्सटर्नल रेजिस्टेंस से बैटरी को, सेल को शंट किया है उसकी रेसिस्टेंस बड़ा वाला लेंथ बटा छोटा वाला लेंथ माइनस वन, बड़ा वाला लेंथ बटा छोटा वाला लेंथ माइनस वन। क्लियर है क्या ये बात? नेक्स्ट देखिए बेटा, नेक्स्ट देखिए, find the specific resistance of a potentiometer wire having cross section area इतना, the current in primary circuit is इतना एंड पोटेंशियल ग्रेडियंट is इतना वोल्ट पर मीटर। तो आपसे पूछा है कि स्पेसिफिक रेसिस्टेंस क्या होगा, करिए, इंपॉर्टेंट है सवाल, करिए। Find specific resistance, find specific resistance of a potentiometer wire having cross section area इतना, current in the primary coil is इतना and the potential gradient is इतना।
<laughs> करिए, मजा आएगा, करिए, मजा आएगा बेटा। जरूरी है नए सवाल करना, जरूरी है जिसमें लैंग्वेज नया हो, कंसेप्ट नया हो, थोड़ी बहुत चीजें चेंज हो रही हो, तो ऐसे सवाल करना जरूरी है। बताइए, बताइए। अरे सी आ रहा बच्चों का, सी आ रहा, अच्छा एक आ रहा, एक आ रहा, एक आ रहा, देख ले भाई, एक कह रहा दो आएगा। <laughs> सीखने को मिल रहा है बेटा तुम्हें, इसलिए मुझे बहुत खुशी है। अगर तुम सही आंसर बता दे तो सीखने को कैसे मिलता। देख, जब भी पोटेंशियोमीटर वायर होता है ना, जिसका मान ले कि लेंथ एल है, रेसिस्टेंस आर है, और यहाँ पे करंट बहा I, main current, main circuit का करंट I बह रहा है, तो इसका पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा sir? I R. Sir potential drop per unit length कितना होगा? तो पर यूनिट लेंथ लेंथ से डिवाइड कर दे। ये पोटेंशियल ड्रॉप आई आर बटा लेंथ, ये रहा potential drop per unit length, उसकी वैल्यू दिया है पॉइंट वन वोल्ट पर मीटर, तो ये तुम्हें पॉइंट वन दे दिया, बराबर आई बटा एल। रेसिस्टेंस की वैल्यू क्या होती है, क्योंकि हमें रेसिस्टिविटी पूछा है, तो आर को हम लिख सकते हैं रो एल बाई ए। अरे इस वायर का लेंथ एल है तो R rho L, rho L by A लिख सकते हैं। एल से एल कट जाएगा तो रो बराबर आ जाएगा पॉइंट वन ए बटा आई। बस पॉइंट वन एरिया बोलो तो एरिया है सर पॉइंट टू, करंट कितना है, नहीं नहीं area eight into ten to the power minus seven, sorry sorry sorry, eight into ten to the power minus seven, और, अ, ये है पॉइंट टू, तो पॉइंट टू से जीरो से जीरो काटोगे आएगा दो, दो से काटोगे चार, चार into ten to the power minus seven, चार into ten to the power minus seven, पहला आंसर आ रहा। Four into ten to the power minus seven, पहला आंसर आ रहा, पहला आंसर आ रहा बेटा four into ten to the power minus seven. Clear है? क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। neet 2020, सुकून मिला होगा ना। Resistance of wire connected in the left gap of a metre bridge, फिर मीटर ब्रिज का सवाल है, लेफ्ट गैप ऑफ 10 सेंटीमीटर, ये P बटा Q बराबर L बटा 100 माइनस L करना है, मीटर ब्रिज मतलब ये करना है। 10 ओम ये दिया हुआ है, Resistance in the right gap at a point which divides the bridge wire in the ratio three is to two, ठीक है। If the length of the resistance wire is 1.5 meter, then the length of the 1 ohm of the resistance wire is, अरे भैया क्या बोल रहा है ये, resistance wire connected in the left gap of a meter bridge balance a 10 ohm resistance in the right gap at a point which divide the bridge wire in the ratio three is to two. Resistance wire, ये है L length का कोई एक resistance wire connected in the left gap, left gap ये होगा metre bridge balance a 10 ohm resistance in the right gap, 10 ohm resistance in the right gap at a point which divides the bridge wire, bridge का wire in the ratio three is to two. Okay, bridge के वायर को थ्री इज टू टू के रेशियो में बैलेंस किया है, ठीक है। हमें L one by L two लिखना है, तो ऐसे इक्वेशन लिख सकते हैं हम। इस रेसिस्टेंस की वैल्यू को हम एल वन मान लेते हैं, तो हम लिख सकते हैं, देखो रेसिस्टिविटी को गोली मारो, ये आ जाएगा एल वन बटा टेन बराबर थ्री बाई, ये बटा ये, ये बटा ये बराबर ये बटा ये, थ्री बाई टू, एक इक्वेशन ये बनेगा। <clears throat> If the length of the resistance wire is 1.5 times, इसको कर दिया 1.5 टाइम्स, इसको कर दिया 1, then the length of 1 ohm of the resistance wire is, if the length of the resistance wire is 1.4, if the length of the resistance wire is 1.5 meter, then the length of 1 ohm of the resistance wire is, अच्छा इसका रेसिस्टेंस 1.5 ओम दे दिया है, तो L1 यहां से क्या आ जाएगा, L1 आ जाएगा, इसको काटोगे तो ये आ जाएगा पांच तिहाई पंद्रह, तो L1 आ गया 15। अब 15 ओम अगर लेंथ है तो इसका रेसिस्टेंस वन पॉइंट, सॉरी 15 ओम अगर रेसिस्टेंस है उसका लेंथ था 1.5, तो 1 ओम रेसिस्टेंस के लिए क्या होगा, तो अच्छा वायर का लेंथ क्या होगा, 1 ओम रेसिस्टेंस के लिए वायर का लेंथ, तो 15 ओम के लिए इसका लेंथ है 1.5 मीटर, 1.5 मीटर, तो एक ओम के लिए ये हो जाएगा 1.5 मीटर बटा 15, तो ये आ जाएगा तुम्हारा 10 to the power minus two, 10 to the power minus two पहला आंसर आएगा। अरे भाई साहब सवाल को घुमा दिया, सवाल को फालतू में घुमा दिया है।
सवाल को फालतू में घुमा दिया। ऐसे सवाल पूछे थे क्या यार? कोई बात नहीं, देखो एक बार समझो। ऑप्शन टू कैसे, माइनस वन तो नहीं आएगा। अच्छा बटा दस होगा, सॉरी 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 सॉरी, पंद्रह बटा पंद्रह इंटू दस, तो ये कटेगा तो दस का पावर माइनस वन, सौ क्यों कर दिया मैंने, सॉरी सॉरी सॉरी। दूसरा दूसरा दूसरा, फालतू में ये सवाल को कॉम्प्लिकेटेड किया गया है। अब तुम्हें थोड़ा सा ये महसूस हो रहा होगा कि सवाल को कैसे मुश्किल किया जाता है। क्या सवाल को मुश्किल उसने कंसेप्ट से किया कि सवाल को मुश्किल उसने लैंग्वेज से किया? हाँ बेटा दूसरा ही आएगा, I am sorry गलती से मैंने पहला टिक किया, दूसरा आएगा। मुझे बस इतना बताओ, मुझे बस इतना बताओ कि जो सवाल यहां पे पूछा गया है neet 2020 में, ये लैंग्वेज की वजह से मुश्किल है कि कंसेप्ट की वजह से मुश्किल है? मैं फिर से एक बार पढ़ के बता देता हूं। Resistance wire connected in the left gap of a metre bridge, balance a 10 ohm resistance in the right gap at a point which divide the bridge wire in the ratio three to two. यहां पे 3 लेंथ है तो ये लेंथ तुम्हारा 2 है, इसके रेशियो में डिवाइड किया। रेसिस्टेंस वायर मतलब इस <clears throat> का मान लो वैल्यू अगर आर है, इसका वैल्यू मान लो अगर आर है, यहां पे मैंने थोड़ा सा रिप्रेजेंटेशन गलत यूज कर लिया, इसका वैल्यू अगर आर है तो लिखोगे आर ओम रेसिस्टेंस आर बटा टेन बटा ten is equal to three by two is equal to three by two, ये कटेगा 5, तो आर की वैल्यू आ जाएगी 15 ओम। तो 15 ओम इस अननोन रेजिस्टेंस की वैल्यू है। Length of the resistance wire is 1.5 metre, जिसका लेंथ हमें दिया हुआ है L1 दिया हुआ है 1.5 मीटर। तो पूछा है कि 1 ओम के लिए इसका लेंथ क्या होना चाहिए। तो अगर 1.5 मीटर के लिए रेसिस्टेंस इतना है, है ना, देखो 15 ओम के लिए अगर इतना लेंथ है तो 1 ओम के लिए इतना लेंथ होगा, 1 ओम के लिए इतना लेंथ होगा। अच्छा सवाल है बेटा, क्लियर है क्या ये बात समझ आए बेटा? देखो मैं बताता हूं सवाल क्या है। इसने इसको रेसिस्टेंस ना बोल के इसको बोला है रेसिस्टेंस वायर। मेरी बात समझिएगा, यहां पे जो पुट किया है रेसिस्टेंस, इसको रेसिस्टेंस नहीं बोला, इसको बोला है रेसिस्टेंस वायर। तो एक रेसिस्टेंस वायर है connected in the left gap of a metre bridge, resistance wire है जिसका रेसिस्टेंस हमने आर मान लिया, वो बैलेंस कर रहा है 10 ओम को थ्री is to to के रेशियो में, तो आर बटा थ्री इज इक्वल टू दस बटा दो, आर बटा सॉरी ऐसे भी लिख सकते हो, आर बटा दस is equal to three by two, R बटा दस is equal to three by two, तो इसका रेजिस्टेंस आ गया 15 ओम। अब बोला है कि इसका लेंथ है 1.5 मीटर, तो अगर लेंथ 1.5 मीटर है जिसका रेसिस्टेंस 15 ओम है तो एक ओम के लिए कितना लेंथ होगा? तो 15 ओम के लिए इतना लेंथ है तो एक ओम के लिए 15 से डिवाइड करेंगे, ये आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया होगा आपको। चलिए neet 2018 का सवाल देखिएगा। A battery consists of a variable number of n identical cell. A battery consists of a variable number of n identical cell having internal resistance small r which are connected in a series. सबको किसमें कनेक्ट कर दिया है? सीरीज में कनेक्ट कर दिया है। सबकी EMF I internal resistance R, EMF I internal resistance R, EMF I internal resistance R. The terminal of the battery are short circuited and the current I is measured. Terminals of the battery मतलब outer terminals of the battery को शॉर्ट सर्किट कर दिया, तो यहां पे करंट मेजर किया है और बोला है कि करंट की ग्राफ बताइए एन के साथ, तो कैसा बनेगा? आई बराबर होगा जितने बैटरी होंगे उसका नेट ईएमएफ होगा एन ई, क्योंकि एन बैटरी है, बटा internal resistance N R. External तो जोड़ा नहीं, ऐसे जोड़ दिया, तो R R R R R N R, N से एन कटेगा, आई बराबर आएगा ई बटा आर। तो आई जो करंट है वो नंबर ऑफ बैटरी पे डिपेंड नहीं कर रहा, इसलिए आंसर चला जाएगा आपका पहला। आप में से बहुत सारे बच्चों ने इसको किया भी होगा। First is your correct answer. Clear है? नेक्स्ट देखिए, कर्नाटका neet 2013 का सवाल है। Identical cell are connected in a series are needed to heat a wire length 1 meter and radius r by 10 degree Celsius time t. 10 identical cell connected in a series, 10 cell को सीरीज में कनेक्ट कर दिया तो इसका ईएमएफ होगा 10 ई, इसका इंटरनल होगा 10 R. To heat a wire of length 1 meter and radius small r by 10 degree Celsius time t, how many cell will be required to heat the wire of length 2 meter of the same radius by the same temperature in time t? How many cell be required to heat the wire of length 2 meter? पहले का लेंथ क्या था? 1 मीटर। दूसरे वाले का लेंथ क्या है? 2 metre. The same radius by the same temperature in time t. बताओ हीट इज इक्वल टू क्या होता है sir? I square R into T, ये होता है। सेम हीट प्रोड्यूस कराना है बाद में भी, हम्म, वायर से जोड़ा है, 10 आइडेंटिकल सेल तो होगा 10 ही, तो यहां से इस वायर को ऐसे जोड़ दिया है, इस वायर को ऐसे जोड़ दिया है, इस वायर को सिंपल ऐसे जोड़ दिया है, तो वी स्क्वायर बाई आर से कर लो, V square by R into T, V square into T, resistance को लिख सकते हो रो एल बाई ए, तो ए को ले जाओ ऊपर, ये आपका एरिया, ये आपका लेंथ, तो जो तुम्हारा टाइम है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लेंथ है। अगर लेंथ डबल किया है तो टाइम भी डबल हो, same temperature in time T, T number of cell, तो नंबर सेल हो जाएगा तुम्हारा एन स्क्वायर, वोल्टेज में रखोगे तो एन ई का होल स्क्वायर, तो एन स्क्वायर वी स्क्वायर, तो यहाँ पे आ जाएगा N square is proportional to root L.
तो तुमसे क्या पूछा है? लेंथ को डबल किया है। हाँ चलो बताओ, बढ़िया, चलो बताओ क्या आंसर आ रहा है, क्या आंसर आ रहा है, आंसर बताइए, क्या आंसर आ रहा है बेटा, जल्दी बताइए, बोलो। 10 identical cell connected in a series are needed to heat a wire of length one, length 1 meter and radius small r by 10 degree Celsius in time t. How many cell will be required to heat the wire of length L, of length L 2 meter of the same radius by the same temperature in time t? तो यहाँ पे 10 सेल को जोड़ा है, मान लो n सेल को जोड़ रहा है, तो ये n इंटू ई हो जाएगा इसका वोल्टेज, n इंटू ई हो जाएगा इसका वोल्टेज। यहाँ पे तुमने डायरेक्ट इस वायर को जोड़ा जिसका रेजिस्टेंस R, तो हीट इज इक्वल टू हो जाएगा n square E square into T V square बटा आर, रेसिस्टेंस को लिखोगे आप रो एल बटा ए, रो एल बटा ए। तो यहाँ से नंबर ऑफ सेल का whole square is directly proportional to L R. अब उसने बोला है how many cell will be required to heat the wire of length 2 meter of the same radius by the same temperature in time t. तो, तो, तो लेंथ को डबल किया है तो number of cell is directly proportional to root L R. तो रूट टू टाइम्स बढ़ेगा यार, पहले 10 सेल है तो 10 रूट टू आना चाहिए, क्या कहते हो? 20 कैसे आएगा बताओ, 20 कैसे आएगा बताओ? तो नंबर ऑफ सेल पूछा है ना बेटा, मैं इसका आंसर देखता हूं, रुको। कब का सवाल है? कर्नाटका neet 2013 का सवाल है। मैं इसका आंसर देखता हूं।
अच्छा, इसका आंसर क्या दिया हुआ है, एक मिनट, 80, हाँ इसका आंसर दिया हुआ है तुम्हारा फर्स्ट, फर्स्ट आंसर दिया हुआ है। एक मिनट, फर्स्ट कैसे दिया हुआ है, फर्स्ट कैसे दो, एक मिनट रुकना, देखते हैं। 10 आइडेंटिकल सेल, तो वोल्टेज तो हो जाएगा इसका 10 ई, ठीक है। कनेक्टेड इन सीरीज, कोई इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं, connected in series to heat a wire of length 1 metre of radius small R, 1 metre of radius small R, 10 degree Celsius से टी टाइम में गर्म कर रहा है, ठीक है। How many cell, any cell मान लेते हैं, एनी सेल मान लेते हैं, required to heat the wire of length 2 metre, इसका लेंथ 2 मीटर है, ठीक है, लेंथ 2 मीटर है, of the same radius by the same temperature in time T, same temperature same radius से कर रहा है। तो यहां पे अगर मैं फॉर्मूला लिखता हूं, इसको एन सेल मान लेता हूं, इसमें 10 सेल लिखा है, हम जनरलाइज फॉर्मूला निकाल रहे हैं। तो एच बराबर होगा V square by R into T, ये तो लिखेंगे V square by H is equal to होगा V square by R into T. Same time same temperature, H को लिख सकते हैं हम M S delta T, V square by R into T, M S delta T V square by R into T, ठीक है। अब यहां से जब हम इसकी लेंथ को डबल करेंगे तो रेसिस्टेंस डबल होगा। अच्छा, ओके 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 ओके, ठीक है ठीक है ठीक है। सेम वायर तो स्पेसिफिक हीट वही, डेल्टा टी वही, मास भी तो डबल होगा। तो ये हो गया मास चेंज हो रहा, ये होगा तुम्हारा एन स्क्वायर ई स्क्वायर, यहां पे वी को रख सकते हो N square E square, V को रखोगे एन ई तो ये होगा N E square E square बटा आर इंटू टी। ध्यान से देखना बेटा, ध्यान से देखना, हर एक सेल का ईएमएफ है ई, तो एन सेल का एन ई लिखा है, तो ये constant, delta T constant, specific heat constant. तो तुम्हारा जो टाइम कांस्टेंट उतना ही टाइम में टेम्परे-, उतना ही टाइम में हमें गर्म करना है, चेंज इन टेम्परेचर से स्पेसिफिक हीट सेम। तो यहाँ पे एन स्क्वायर बराबर आ रहा है आर इंटू एम। जब लेंथ को डबल करेंगे तो मास हो जाएगा, लेंथ को डबल करेंगे तो मास हो जाएगा तेरा डबल, रेडियस वही, एरिया वही, लेंथ डबल तो मास डबल, और रेसिस्टेंस भी डबल होगा, रेसिस्टेंस भी डबल होगा।
तो चार गुना आ गया। तो n is proportional to, जब दूसरा n डैश स्क्वायर लिखोगे तो मास भी डबल, ये भी डबल, तो यहाँ से m और r, m और r को n स्क्वायर लिख सकते हो, तो n डैश का होल स्क्वायर इंटू चार इंटू n, तो n डैश बराबर हो जाएगा रूट अंडर चार n, ये होगा टू इंटू एन। क्या होगा? टू इंटू एन, मतलब पहले दस सेल था तो डबल हो जाएगा। यहाँ पे एक फैक्टर मास का बच रहा था, मास का फैक्टर कट रहा था, बच रहा था बेटा, गलती से मास को हम डबल नहीं कर रहे थे। H इज इक्वल टू, देखो जब भी हीट देके हम किसी का टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं किसी डेल्टा टी टेम्परेचर से, तो H इज इक्वल टू क्या करेंगे? एम एस डेल्टा टी करेंगे। H इज इक्वल टू क्या करेंगे? एम एस डेल्टा टी करेंगे। बस एक छोटी सी चीज यहाँ पे थी कि मास को लेंथ डबल करने से इस वायर को जिसका हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं उसका मास भी तो बढ़ रहा है, उसका मास भी तो बढ़ रहा है बेटा, मास भी तो बढ़ रहा है। फिर से मैं बता देता हूं, फिर से मैं बता देता हूं, मान लो कि एन सेल लिया तो एन टोटल एमईएफ, ईएमएफ हो जाएगा एन ई, इसका लेंथ एल है, रेसिस्टेंस आर है, तो हीट बराबर होता है, हीट बराबर होता है वी स्क्वायर बटा आर इंटू टी। हीट को लिखेंगे आप M S delta T, material वही, चेंज इन टेम्परेचर दस ही से बढ़ाया है, ये वी को आप नेट वोल्टेज को लिखेंगे एन ई, तो एन स्क्वायर ई स्क्वायर बटा आर इंटू टी। एक बात समझिए बेटा, सेम टेम्परेचर से सेम मटेरियल को सेम चेंज इन टेम्परेचर से सेम टाइम में हमें हीट करना है। एक सेल का ईएमएफ ई स्क्वायर कांस्टेंट हो गया, तो N square is proportional to R into M आ गया, तो एन डैश का स्क्वायर हो जाएगा बेटा, रेसिस्टेंस भी डबल, लेंथ डबल होने से मास भी डबल, तो चार आपका बाहर हो जाएगा इंटू आर एम, तो एन डैश का जो होल स्क्वायर है वो हो जाएगा तुम्हारा, ध्यान से देखो, root under four R M. N square is equal to R M है, तो आर एम का रूट को हम एन लिख सकते हैं, और फोर रूट से बाहर जाएगा तो टू इंटू एन आएगा, तो दो गुना दस बराबर आ गया का बीस। देखो पचास सवाल में से ऐसा एक दो सवाल तो होगा ही, पचास सवाल में से ऐसा एक दो सवाल तो होगा ही। सर लेंथ डबल होगा तो मास कैसे डबल होगा, प्लीज टेल। एरिया कांस्टेंट रखा है, रेडियस कांस्टेंट रखे, अगर आप उसका मास डबल करोगे, लेंथ डबल करोगे तो मास तो डबल ही होगा ना भाई। टू रूट एन आ रहा है ना, हाँ भाई टू रूट एन आ रहा है, तो यहाँ पे <laughs> टू रूट एन कैसे? अच्छा यहाँ पे देखा तूने रूट एन, नहीं इसको छोड़, इसको छोड़, फिर से कर दिया मैंने, देख यहाँ पे एन, देख एन डैश का होल स्क्वायर इधर जाएगा तो फोर आर एम आएगा, आर एम को क्या लिख सकते हैं हम सर, एन स्क्वायर, तो रूट अंडर आर एम को क्या लिखेंगे, एन। अरे सिंपल सी बात है, रूट आर एम है, स्क्वायर को इधर ले जाएगा तो रूट आर एम को एन लिखेगा ना यहाँ, रूट आर एम को एन लिखेगा ना यहाँ। चल आगे देख, नाइनटीन नाइनटी का सवाल है, देख देख, you are given several identical resistance, पचास में से ऐसे एक दो सवाल तो होंगे ही बेटा।
लेंथ कांस्टेंट बोला है, लेंथ कांस्टेंट बोला है। वायर ऑफ लेंथ 2 मीटर हो गया, पहले वायर ऑफ लेंथ 1 मीटर था और बाद में वायर ऑफ लेंथ 2 मीटर हो गया, तो वायर का लेंथ कैसे कांस्टेंट है? रेडियस कांस्टेंट बोला है, रेडियस कांस्टेंट बोला है। You are given a several identical cell each of resistance 10 ohm. You are given a several identical resistance each of resistance 10 ohm and each capable to carrying a maximum current of 1 ampere. It is required to make a suitable combination of this resistance of 5 ohm which can carry a current of 4 ampere. Then the minimum number of resistance of this type R that will be required for this job. हर एक रेसिस्टर की वैल्यू है बेटा 10 ओम, हर एक रेसिस्टर की वैल्यू क्या है 10 ओम, और मुझे आर इक्विवेलेंट 5 ओम चाहिए, तो 5 ओम लेने के लिए क्या आपको इस तरह के 5 रेसिस्टेंस जोड़ने पड़ेंगे? 5 रेसिस्टेंस जोड़ने पड़ेंगे? नहीं सर, एक तो 10 ओम का है, 5 ओम चाहिए तो 5 रेसिस्टेंस कैसे जोड़ दोगे सर? तो कितने रेसिस्टेंस जोड़ने पड़ेंगे सर? 2 रेसिस्टेंस ले लो, पैरेलल में हो जाएगा। ठीक है, 2 रेसिस्टेंस अगर पैरेलल में हम ले लेंगे तो हो जाएगा, देखो 5 ओम हो गया। लेकिन एक वायर एक ही एम्पियर करंट ले जा सकता है, हमें कितना एम्पियर करंट लेके जाना है? हमें 4 एम्पियर करंट लेके जाना है, तो 4 एम्पियर तो करंट जाएगा नहीं, क्योंकि एक से एक एम्पियर से ज्यादा करंट ले जाएँगे तो फूक जाएगा। यहाँ पे क्या लिखा है? मैक्सिमम करंट 1 एम्पियर कैरी कर सकता है। सर अगर मैक्सिमम करंट 1 एम्पियर कैरी कर सकता है, हमें 4 एम्पियर करंट चाहिए तो पैरेलल में ही करंट जोड़ते हैं, तो सर हमें 2 नहीं, हमें 4 रेजिस्टेंस ऐसे लगाने पड़ेंगे, 4 रेजिस्टेंस ऐसे लगाने पड़ेंगे। सर 4 रेसिस्टेंस हम लगाएँगे तो 10/4 ये तो 2.5 ही बनेगा। तो एक और कॉम्बिनेशन ऐसा यहाँ पे लगा लो, एक और कॉम्बिनेशन यहाँ पे ऐसा लगा लो। अब मुझे देखो ध्यान से, सीरीज में करंट तो ऐड नहीं होगा, नहीं सर सीरीज में करंट ऐड नहीं होगा, लेकिन सीरीज में रेसिस्टेंस तो ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे आएगा तुम्हारा 2.5 ओम और यहाँ पे आएगा 2.5 ओम, टोटल आ गया 5 ओम और करंट भी जा रहा है 1 2 3 4 एम्पियर। तो कितने रेसिस्टेंस की जरूरत पड़ेगी? 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 रेसिस्टेंस की जरूरत पड़ेगी इस काम के लिए। कितने रेसिस्टेंस की जरूरत पड़ेगी? 8 रेसिस्टेंस की जरूरत पड़ेगी। थर्ड ऑप्शन इज करेक्ट। सुनो, एक, एक एम्पियर करंट टॉलरेट कर सकता है और हमें 4 एम्पियर करंट चाहिए, तो करंट हमेशा पैरेलल में ही ऐड होगा। तो ऐसे ऐसे कितने जोड़ने पड़ेंगे सर? ऐसे ऐसे 4 जोड़ने पड़ेंगे। तो रेसिस्टेंस तो इसका 10/4 इज इक्वल टू 2.5 ओम ही होगा। हाँ 2.5 ओम ही होगा। तो एक कॉम्बिनेशन और इसके बगल में लगा लो। क्लियर है? नेक्स्ट देखो, 40 electric bulb are connected in a series across two दो सौ बीस volt supply. After one bulb is fused, remaining 39 are connected again in series, then same supply, then illumination will be. 40 bulb को सीरीज में लगाया तो मान लो ब्राइटनेस कुछ बी आ रहा, उसमें से एक फ्यूज कर दिया तो उसको हटा के 39 को सीरीज में लगा दिया, तो इल्यूमिनेशन किस केस में ज्यादा होगा? मोर विथ 40 वोल्ट, 40 बल्ब या मोर विथ 39 बल्ब? तो आपका जवाब होगा more in 39 bulb in compare to 40 bulb.
1989 का सवाल है, बढ़िया सवाल है। 40 बल्ब एक साथ जब सीरीज में जोड़ोगे तो bulb is nothing but a pure resistance, तो इनका रेसिस्टेंस हो जाएगा तुम्हारा 40 आर, और इस 40 आर के अक्रॉस आप वोल्टेज दे रहे हैं वी। तो पावर आप लिखेंगे वी स्क्वायर बटा रेसिस्टेंस 40 आर। जब सिर्फ 39 बल्ब बचेगा तो 39 बल्ब का रेसिस्टेंस पहले के कंपेयर में कम होगा, तो इसकी इल्यूमिनेशन ज्यादा होगी। इसीलिए कभी भी हम बल्ब को सीरीज कॉम्बिनेशन में कनेक्ट नहीं करते। जैसे मान लो कि दो बल्ब को हम सीरीज में लगा देते हैं, एक है तुम्हारा 40 वाट का, एक है तुम्हारा 100 वाट का। बताओ दोनों में से कौन चम-, ज्यादा चमकेगा, बी वन की बी टू? याद रखना सीरीज कॉम्बिनेशन में वो बल्ब ज्यादा चमकता है जिसकी पावर, रेटेड पावर कम हो। ब्राइटनेस, ब्राइटनेस क्या बेटा, ब्राइटनेस बी वन का ज्यादा होगा मोर देन बी टू। समझ में आता है ये बात? नेक्स्ट 22 देखिए, power dissipated across 8 ohm resistor in the circuit shown here is 2 watt. 8 ohm में 2 वोट पावर डिसिपेट हो रहा, then the power dissipated in a watt across 3 ohm. तो 3 ओम में कितना पावर जाएगा ये पूछा है। सुनना बहुत आसान है। पावर यहां पे हमें दिया हुआ है 20 वोट और रेजिस्टेंस दिया हुआ है, तो क्या यहां पे करंट निकाल सकते हैं? हाँ, P is equal to I square R होता है। P तुम्हारा 2, I square, resistance की वैल्यू तुम लिखोगे 8, तो ये हो गया 4, तो I बराबर हो गया 1/4 का रूट, मतलब हाफ एम्पियर। यहां पे करंट हाफ एम्पियर जा रहा, तो यहां पे करंट कितना जाएगा सर? 3 और 1 4 ओम सीरीज में है जो कि इसके साथ पैरेलल लगा है, तो 8 ओम और 4 ओम पैरेलल है। 8 ओम और 4 ओम बेटा अगर पैरेलल हो तो कम रेजिस्टेंस में ज्यादा करंट जाता है, इसमें टू आई करंट जाएगा अगर इसमें आई है तो, तो टू आई मतलब 1 एम्पियर जाएगा, हाँ 1 एम्पियर करंट जाएगा। तो यहां पे पावर पी डैश हो जाएगा तुम्हारा आई स्क्वायर इंटू आर, एक का होल स्क्वायर इंटू तीन is equal to three watt is your correct answer. 3 watt is your correct answer. कितने लोगों को ये जोरदार चमका? पहला जवाब आएगा फर्स्ट, फर्स्ट 3 watt is your correct answer. समझ आ रहा है बेटा? नेक्स्ट देखना, 2005 का सवाल है। When a wire of uniform cross section length L and resistance R is bent into a complete circle, wire of uniform cross section length and resistance are bent in a uniform circle, resistance between any two diametrically opposite point is. अगर एक रेसिस्टर को लेकर सर्कल बना देते हो और उसको डायमीटर के क्रॉस दो हिस्से में बांट दिया तो इसका रेजिस्टेंस हो जाएगा तुम्हारा आर बाई टू, इसका रेजिस्टेंस हो जाएगा आर बाई टू। अब इसके क्रॉस अगर इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालोगे तो पैरेलल में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैसे जोड़ते हैं? तो सर आइडेंटिकल है तो इसका आधा कर दो, तो R by four is your correct answer. First आएगा आपका इसका आंसर। कितना आएगा इसका आंसर? फर्स्ट। नेक्स्ट देखिएगा बेटा, a current of 3 ampere flows through 2 ohm. कहां है 2 ओम? यहां कितना करंट जा रहा है बोल? 3 एम्पियर। 3 एम्पियर करंट जा रहा है 2 ओम से, as shown in figure. Then power dissipated in 5 ohm resistance. तो इसमें पावर कितना जाएगा ये पूछा है। बेटा जब भी ऐसा सवाल होना तो बस कूल माइंड होके ये सोचो कि क्या ये 2 ओम इस 6 ओम, 5 और 1 6 ओम के साथ पैरेलल है, हाँ, तो पैरेलल में जो करंट फ्लो करता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रेसिस्टेंस करता है। ये 2 ओम और ये 6 ओम, 3 गुना ज्यादा रेसिस्टेंस है, तो करंट 3 गुना कम जाएगा। तो सर यहाँ पे 3 एम्पियर है तो यहाँ पे 1 एम्पियर करंट जाएगा क्या? हाँ, अगर करंट 1 एम्पियर जाएगा तो पावर हो जाएगा सिंपल आपका आई स्क्वायर आर, मतलब 1 का होल स्क्वायर इंटू 5 is equal to 5 vote तुम्हारा करेक्ट आंसर। खत्म, सवाल खत्म। NEET का पूछा हुआ बेटा, NEET में ऐसे सवाल आते देखो, खत्म सवाल, मजे आए कि नहीं आए बताओ। नेक्स्ट देखो, total power dissipated in a watt in the circuit shown is, total power मतलब सबका पावर पूछ रहे हैं, हाँ तो ऐसे देखो जब भी टोटल पावर पूछ रहा है इस दो पॉइंट के बीच में वोल्टेज पता है, हाँ आर इक्विवेलेंट निकाल लो। सर आर इक्विवेलेंट कैसे निकाले? सुनो, क्या ये दोनों पैरेलल में? हाँ, 6 और 3 पैरेलल में हो जाएगा 2, और 2 इस 4 के साथ क्या हो जाएगा सर 6 ओम। तो आर इक्विवेलेंट जो ए और बी के बीच आ रहा वो तुम्हारा आ रहा 6 ओम, तो पावर इज इक्वल टू हो जाएगा वी स्क्वायर बटा आर इक्विवेलेंट, 18 गुना 18 बटा 6, ये हो गया तुम्हारा 3, 54 what is your correct answer. मतलब एकदम पावर में मजे आए कि नहीं आए? ये NEET के लेवल का सवाल, पावर कैसे सवाल आते हैं बेटा, कैसे सीक्वेंस में सॉल्व कर रहे हैं हम। ये कर्नाटका NEET 2013 का सवाल है, सुनना अच्छे से। A 12 centimeter wire is given a shape of right angle triangle ABC. Given a shape of right angle triangle ABC of length 3, 4 and 5, दिया हुआ है 3, 4 and 5. The resistance between the ends AB, BC and CA, A, B, B, C and CA are in the ratio. कुछ नहीं करना, एक छोटा सा एमआर स्टार बता दो तुम्हें। अभी अभी मैंने तुम्हें बताया था पैरेलल कॉम्बिनेशन में रेसिस्टेंस छोटे वाले से भी छोटा होता है। सुनना, जब मैं ए और बी के बीच निकालूँगा तो ये दोनों मेरा हो जाएगा सीरीज में, उसके साथ इसका मैं जोड़ूँगा पैरेलल, इसका मैं जोड़ूँगा पैरेलल, तो सर ये दोनों हो जाएँगे सीरीज में, उसके साथ इसका जोड़ोगे पैरेलल, तो ए बी 3 सेंटीमीटर लेंथ के क्रॉस्पॉन्डिंग ही रेसिस्टेंस बढ़ता है, तो 3 सेंटीमीटर क्रॉस्पॉन्डिंग जो रेसिस्टेंस आएगा उससे छोटा होगा, मतलब ए बी सबसे छोटा होगा, ए बी क्या होगा, सबसे छोटा होगा। फिर नहीं, 3 ओम के क्रॉस्पॉन्डिंग 3 ओम रेसिस्टेंस, हाँ ए, 3 ओम से भी लेंथ इसका, लेंथ इसका सबसे छोटा है तो रेजिस्टेंस इसका सबसे छोटा होगा। पैरेलल में इसको जोड़ोगे इससे भी कम आना चाहिए रेसिस्टेंस, तो सबसे छोटा होगा तुम्हारा आर ए बी, उससे बड़ा होगा तुम्हारा आर बी सी, और सबसे बड़ा हो जाएगा R A C. R A C की वैल्यू सबसे बड़ी होगी।
नाइन सोलह पच्चीस सत्ताईस बत्तीस पैंतीस, अरे यार ये तो तेरा ये भी बड़ा है, इसमें भी बड़ा है, इस गड़बड़ कर दिया इसने, कोई बात नहीं, एक काम करते हैं, कंप्लीट लिखने की जरूरत नहीं है। रेसिस्टेंस इज इक्वल टू होता है रो एल बाई ए, सबका एरिया और रो कांस्टेंट है तो resistance is directly proportional to length. तो तुम कह सकते हो कंपेयर करना है तुम्हें, रेशियो निकालना है तो रेशियो में कांस्टेंट तो कट जाएगा, तो तुम लेंथ को ही रेसिस्टेंस मान लो, लेंथ को ही क्या मान लो, रेसिस्टेंस। अब सुनो ध्यान से, जब तुम ए बी के क्रॉस निकालोगे तो ये पांच और ये चार नौ, नौ और तीन का पैरेलल कर लो, ये देखो ना पांच चार नौ, नौ और तीन का पैरेलल। तो सबसे पहले तुम्हारा ए बी आएगा nine multiply three divided by nine plus three, तो ये हो जाएगा तुम्हारा नाइन मल्टीप्लाई थ्री, नौ और नौ और थ्री क्या हो जाएगा ट्वेल्व, तो ये होगा चार, नौ बटा चार, नौ बटा चार है, ठीक है। अब निकालो बी और सी के लॉन्ग, बी और सी के लॉन्ग निकालोगे तो बी और सी के लॉन्ग निकालोगे तो ये तुम्हारा पांच और तीन आठ, आठ और चार का पैरेलल कॉम्बिनेशन, तो होगा आठ गुना चार, आठ चार बारह, ऑब्वियसली बात है दो सबको जोड़ोगे तो बारह ही आ जाएगा, बारह, तो ये हो गया बत्तीस बटा बारह। तो इसको ऐसे कंसील कर दो ना, आ, दो और ये हो गया तुम्हारा छः, तो सोलह बटा छः, बत्तीस बटा बारह ही रहने दो, चलो देखते हैं क्या आता है। फिर ए और सी का निकालो, ए और सी का निकालोगे, ए और सी का निकालोगे तो ये हो गया तुम्हारा चार तीन, चार तीन, सात और पांच, तो सात मल्टीप्लाई पांच डिवाइडेड बाई सात प्लस पांच, सात प्लस पांच। तो एक काम करो, इसको काटो मत, सत्ताईस बटा बारह रहने दो, इसको तुम पैंतीस बटा बारह रहने दो। अब इन तीनों का रेशियो निकालो, R B C R C A, इन तीनों का रेशियो निकाल दो। इन तीनों का रेशियो निकालोगे तो ऑब्वियस सी बात है लेंथ के प्रोपोर्शनल होगा, टोटल लेंथ बारह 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 कैंसिल ही हो रहा, बारह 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 क्या हो रहा, कैंसिल हो रहा। तो यहां से, यहां से ये होगा twenty seven is to thirty two is to thirty five, twenty seven thirty two thirty five, दूसरा आंसर आ रहा, दूसरा आंसर आ रहा, क्लियर है बेटा, दूसरा आंसर आ रहा। नेक्स्ट देखिएगा, two metal wire of identical dimension, मतलब एरिया और लेंथ सेम है, लेंथ और एरिया सेम है, connected in series, if sigma one and sigma two are the conductivity of the metal wire, then the effective conductivity of the combination. देखो जब भी कंडक्टिविटी या रेसिस्टिविटी का तुम्हें इक्विवेलेंट वैल्यू पूछे सीरीज में कनेक्ट किया तो शुरू करो तुम आर इक्विवेलेंट से, बहुत आसान होगा। आर इक्विवेलेंट लिखो R one plus R two, हाँ सर, इसको तुम सीरीज में जोड़ रहे हो तो इसका लेंथ अगर तुम एल मानते हो, आइडेंटिकल डायमेंशन लेंथ ए होगा, एरिया ए और ए होगा। तो आर वन को क्या लिखोगे, rho L by A rho one plus rho two L by A, क्योंकि एरिया और लेंथ सेम है। इसको लिखोगे रो इक्विवेलेंट। लेंथ यहां से यहां तक वायर मानोगे तो लेंथ हो जाएगा डबल, लेकिन क्रॉस सेक्शन एरिया वही रहेगा। फिर बेटा एल बाई ए से एल बाई ए से एल बाई एल कटेगा, तो रो इक्विवेलेंट तुम्हारा आ जाएगा rho one plus rho two by two. लेकिन तुमसे कंडक्टिविटी पूछा है, क्या पूछा है, कंडक्टिविटी। तो कंडक्टिविटी क्या होता है, रेसिस्टिविटी का उल्टा। तो यहां पे हो जाएगा one upon sigma one plus one upon sigma two is equal to two by sigma, two by sigma. इसका आप एलसीएम लोगे तो ये होगा सिग्मा वन सिग्मा टू बटा sigma one plus sigma two, मैंने उल्टा कर दिया, इंटू टू बराबर सिग्मा, ये आपका आंसर आएगा। Two sigma one third, two sigma one sigma two divided by sigma one plus two. Clear है? नेक्स्ट देखिए फटाफट, neet 2018 का सवाल है, कलर कोड वाला। अ कलर रेसिस्टेंस इतना दिया हुआ है to be marked with a ring of different colours, then the colour code sequence will be. तो याद करो, B B Roy good boy, Great Britain चल, good boy, very good wife with gold silver, gold silver. तो यहां पे डिजिट शुरू करते हैं जीरो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, पांच परसेंट और दस परसेंट। अब शुरू करो, चार का मतलब बोलो क्या होगा, चार का मतलब येलो और सात का मतलब वायलेट, येलो एंड वायलेट। तो ये रहा आपका येलो, ये रहा वायलेट, तो आंसर आ जाएगा दूसरा। क्या बात कर रहे हो, खत्म, क्योंकि येलो एंड वायलेट का कॉम्बिनेशन ही नहीं है, तो हमें आगे देखने की जरूरत ही नहीं है परसेंटेज एरर वगैरह। Yellow and violet, yellow and violet, सही लिखा है क्या? दूसरा आएगा क्या? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट दस खत्म, ठीक है। मैंने तुम्हें सारा थ्योरी पढ़ा दिया और सीक्वेंस में मैंने आपको हर टॉपिक से दो दो सवाल कराए, हर टॉपिक से दो दो नहीं, चार चार पांच पांच करा दिए हर टॉपिक से, ठीक है बेटा। तो चलिए धन्यवाद, ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में।